Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 29th of November 2022. तो गाइस आज है तारीख 29 नवंबर 2022 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का PDF चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में PDF लिंक के नाम से एक लिंक दिया गया है, जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ये चैनल ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा, इसको जाके ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का PDF मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का PDF मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है ऑस्ट्रेलिया को, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है तो उसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना है, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2019 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, why is there a great concern about the microbeads that are released into environment. देखो सबसे पहले तो आपको समझना होगा माइक्रोबीड्स, क्योंकि माइक्रोबीड्स के बारे में ही नहीं पता होगा तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। माइक्रोबीड्स क्या होती हैं? माइक्रोबीड्स बेसिकली छोटे साइज़ के मैन्युफैक्चर्ड प्लास्टिक पार्टिकल्स होते हैं, यानी छोटे छोटे प्लास्टिक पार्टिकल्स, कितने छोटे, जिनका साइज़ पाँच एम एम से भी कम हो, वो माइक्रोबीड्स कहलाते हैं। तो माइक्रोबीड्स क्यों हमारे एनवायरनमेंट के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, आपको ये बताना है। यहाँ पर नीचे आपको चारों ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए बोलता है क्योंकि इनको कंसीडर किया जाता है हार्मफुल टू मैरीन इकोसिस्टम, हमारे समुद्र वाले एरिया के लिए ये बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित होते हैं समुद्र के लिए, आप ऐसा कह सकते हो। ऑप्शन नंबर बी बोलता है क्योंकि इनको कंसीडर किया जाता है to cause skin cancer in children, यानी बच्चों के अंदर जो स्किन कैंसर जैसी बीमारी है इसको यहाँ पर ये क्रिएट कर सकता है। ऑप्शन सी बोलता है ये बहुत छोटे साइज़ के हैं और ये आराम से यहाँ पे क्रॉप प्लांट्स के अंदर एब्जॉर्ब हो सकते हैं, तो अगेन यहाँ पे हमारी फसलों के लिए ये एक खतरनाक तरीके से साबित हो सकते हैं। या फिर ऑप्शन नंबर डी बोलता है कि देखो इनको अक्सर देखा जाता है कि जो फूड एडल्ट्रेंट्स हैं, यानी कि खाने के अंदर जो चीज़ें मिलावट की तौर पर रखी जाती हैं, खाने के अंदर जो चीज़ें मिलाई जाती हैं, उसकी तरह भी माइक्रोबीड्स को इस्तेमाल किया जा सकता है। तो बताना यह है कि आखिरकार इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है जिसके तहत आप बता सकते हो कि क्यों माइक्रोबीड्स हमारे एनवायरनमेंट के लिए एक बहुत बड़ी खतरनाक सिचुएशन है। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसा मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूं। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं। और मैं आपको बता दूं, थंबनेल पर जो आपने आर्टिकल देखा है ना, उसको अभी हम थोड़ी देर में डिस्कस करने वाले हैं जब एक दो आर्टिकल कवर हो जाएंगे, क्योंकि वो आगे हमारे Newspaper के अंदर आर्टिकल आया हुआ है। वहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा नंबी नारायण जी कौन थे, उसके बाद में मैं आपको समझाऊंगा इसरो का वो जासूसी कांड क्या था, इसरो के ऊपर यहाँ पर क्या क्या मतलब आप कह सकते हो इल्ज़ाम लगाए गए, नंबी नारायण जी के ऊपर इल्ज़ाम लगाए गए, उन सब चीज़ों के बारे में डिस्कशन अभी हम थोड़ी देर में करेंगे जब वो आर्टिकल आएगा। लेकिन अभी फ्रंट पेज पर आपको देखने को मिलेगा सबसे पहला आर्टिकल ये वाला। इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटिक्स से लिंक कर पाओगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको यहाँ पे नोट्स के फॉर्म में प्रोवाइड भी करवाऊंगा। तो हुआ क्या यहाँ पर, देखो बात की जा रही है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक बात बोली है। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर आप कह सकते हो कि हमारी केंद्र सरकार को लेकर कुछ चीज़ें मेंशन करी हैं। पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बेसिक सी बातें बताने की कोशिश करता हूँ। बेसिक बात यह है कि अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है या फिर आप कह सकते हो सुप्रीम कोर्ट के बाकी सारे जजेस हैं, इनका अपॉइंटमेंट कैसे होता है, तो आप सभी को पता है, काफ़ी बार पढ़ा रखा है कि इनका अपॉइंटमेंट कॉलेजियम सिस्टम के माध्यम से किया जाता है, है ना। अब कॉलेजियम सिस्टम क्या है, देखो कॉलेजियम सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जिसके अंदर टोटल पाँच जजेस होते हैं। इन पांच जजेस के अंदर एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं और चार सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं। ये पांचों जजेस मिलकर आपस में कंसल्ट कर कर बातचीत करने के बाद में यहाँ पे आप कह सकते हो कि आगे नाम बढ़ाते हैं कि हाँ इन इन जजेस को अपॉइंट करना चाहिए। तो इसके बेसिस पर यहाँ पर यानी इस कॉलेजियम सिस्टम के बेसिस पर सुप्रीम कोर्ट के जजेस को अपॉइंट किया जाता है, आपको इसके बारे में पता है, है ना। लेकिन ये जो कॉलेजियम सिस्टम है जिसमें पांच लोग हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस को अपॉइंट करने की में मदद करता है, इस कॉलेजियम सिस्टम को लेकर बहुत लंबे समय से ढेर सारे इल्ज़ाम लगाए जाते हैं। इल्ज़ाम क्या है यहाँ पर आप कह सकते हो कि इसके इसकी क्रिटिसिज्म बहुत ज़्यादा हुई है, इसकी आलोचना बहुत ज़्यादा हुई है। और आज के समय पर भी आप देखोगे जो हमारे लॉ मिनिस्टर हैं खुद किरेन रिजिजू जी, वो भी यहाँ पर इसकी आलोचना करते हैं। आलोचना क्यों करते हैं? उनका कहना यहाँ पर यह है कि जो ये कॉलेजियम सिस्टम है ना, इसके अंदर पाँच लोग हैं, पांचों सुप्रीम कोर्ट के देखने को मिलेंगे, एक सीजीआई हो गए, चार सीनियर मोस्ट जजेस हो गए, है ना। ये पांचों मिलकर यहाँ पर आपस में डिस्कशन करने के बाद में आगे एक नाम डिसाइड कर लेते हैं कि हाँ इन इन लोगों को जज बनना चाहिए, उनके नाम आगे बढ़ा देते हैं। तो ये बताओ यहाँ पर फेवरेटिज्म भी तो हो सकता है ना, नेपोटिज्म कहाँ नहीं है। नेपोटिज्म ऐसा नहीं है बॉलीवुड के अंदर है, नेपोटिज्म हर जगह पर आपको देखने को मिलेगा। तो नेपोटिज्म भी तो यहाँ पर देखने को मिल सकता है ना, यानी कि जितने भी जजेस हैं अपने रिलेटिव्स को, अपने सगे संबंधी को ही आगे बढ़ाते रहें वो, क्योंकि यहाँ पर यही पांच लोग मिलकर डिस्कस कर रहे हैं आपस में, और ये बात किसी को पता चलती नहीं कि हाँ आखिरकार अंदर क्या क्या बात हुई है, क्योंकि यहाँ पर कोई ट्रांसपेरेंसी है ही नहीं, है ना। तो इसको लेकर बहुत क्रिटिसिज्म होता है कि हाँ कॉलेजियम सिस्टम के अंदर ढेर सारी कमियाँ हैं, यहाँ पे फेवरेटिज्म और नेपोटिज्म जैसी चीज़ें देखी जाती हैं, इस प्रकार की यहाँ पर केसेस निकल कर आते हैं। ये बात आपने समझी। तो हुआ क्या, एक समय ऐसा आया कि कॉलेजियम सिस्टम को रिप्लेस करने के बारे में चर्चा की जा रही थी, बिल्कुल तैयार हो गए थे। हुआ क्या था, कॉलेजियम सिस्टम को रिप्लेस करते हुए एक नई बॉडी लेकर आई गई जिसका नाम था national judicial appointment commission, NJAC।
ठीक है ना। इस कॉलेजियम सिस्टम को रिप्लेस कर कर क्या लाया गया, NJAC, national judicial appointment commission. बोला गया कि इसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस, सीजीआई, ये सब तो ये सब लोग तो होंगे ही, लेकिन यहाँ पर सरकार के भी कुछ लोग होंगे, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के भी कुछ लोग होंगे जो कि आपस में मिलकर डिस्कशन करने के बाद में जजेस को अपॉइंट करेंगे। मतलब सरकार का इन्वॉल्वमेंट भी यहाँ पर हो जाएगा, ताकि यहाँ पर जजेस अपने हिसाब से काम ना कर कर यहाँ पर सरकार का भी एक रोल बढ़ जाए। ये बात आपको क्लियर हुई। लेकिन क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ समय बाद ही ये जो एनजेएसी है ना, इसको स्ट्रक डाउन कर दिया था, बोल दिया था ये एनजेएसी बॉडी यहाँ पर काम नहीं करेगी। इस पर्टिकुलर एक्ट को भी खारिज कर दिया और बोल दिया यहाँ पर ये एनजेएसी नाम की कोई बॉडी नहीं रहनी चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस एक्ट को ही स्ट्रक डाउन कर दिया, ख़त्म कर दिया इसको, इस बॉडी को, ठीक है ना, इस कमीशन को यहाँ पर ख़त्म कर दिया। और सुप्रीम कोर्ट ने बोला जो कॉलेजियम सिस्टम है वो collegium system as it is ही रहेगा, ठीक है ना। तो ये बात आपको क्लियर हो गई। अब देखो यहाँ पर होता क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने उस समय पर जब इस एनजेएसी को स्ट्रक डाउन कर दिया था, इस कमीशन को ख़त्म कर दिया था, तो ये बात बोली थी कि देखो ये कहीं ना कहीं क्या करेगा, जो जुडिशरी की इंडिपेंडेंसी है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है आज के समय पर जो हमारी जुडिशरी है ना वो इंडिपेंडेंट है, वहाँ पे ना सरकार का इन्वॉल्वमेंट है ना किसी और का इन्वॉल्वमेंट है, जुडिशरी एक इंडिपेंडेंट बेसिस पर काम करती है। तो इसकी इंडिपेंडेंसी कहीं ना कहीं ख़त्म हो रही है, ऐसी बात सुप्रीम कोर्ट ने बोलता हुआ बोलते हुए ये जो एनजेएसी है ना इसको ख़त्म कर दिया था, इस कमीशन को ख़त्म कर दिया था। इन्होंने बोला कॉलेजियम सिस्टम जैसे काम कर रहा है वैसे ही करता रहेगा। अब लेकिन होता क्या है कि मान लो कॉलेजियम सिस्टम आज के समय पर काम कर रहा है, अब इन पांच जजेस ने मिलकर, या जिसमें एक सीजीआई भी है, इन सब ने मिलकर यहाँ पर किसी को एज अ जज अपॉइंट करने का डिसाइड किया, उसका नाम आगे बढ़ा दिया, सरकार को सजेस्ट कर दिया कि हाँ देखो इन जजेस को अपॉइंट करना है, है ना। ऐसा पहले हुआ है, काफ़ी सारे नाम कॉलेजियम सिस्टम ने क्या किया, सरकार को सजेस्ट कर दिया, सरकार को सजेशन दे दिया कि हाँ देखो इन इन लोगों को अपॉइंट करना है। लेकिन हुआ क्या, सरकार ने उन सजेशन को लेकर कोई रिस्पॉन्स ही नहीं दिया, वही इस आर्टिकल के अंदर बताया गया। तो सुप्रीम कोर्ट ये बोलता है कि अगर आप ऐसा करोगे ना तो ये चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि जो नेम हम भेज रहे हैं, सरकार को सजेस्ट कर रहे हैं कि हाँ इन इनको अपॉइंट करना चाहिए, उनका अपॉइंटमेंट प्रॉपरली हो तो जाए, लेकिन सरकार यहाँ पर उस पर्टिकुलर सजेशन के ऊपर कोई अपना रिस्पॉन्स ही नहीं दे रही है, ठीक है ना। तो ये जो नेम है ना वो पेंडिंग पड़े हुए हैं, और ये जो पेंडेंसी देखने को मिल रही है ये कुछ ऐसी चीज़ है जो कि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट अभी एक्सेप्ट नहीं करेगा। ये बात सुप्रीम कोर्ट ने खुद 11 नवंबर को बोली थी। उसके बाद कल एक बात और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोल दी है। सुप्रीम कोर्ट देखो यहाँ पर क्या बोलता है, बोलता है कि जो सरकार यहाँ पे नाम को लेकर कुछ कर नहीं रही है ना, मतलब सुप्रीम कोर्ट लगातार सजेशन दे रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि भैया यहाँ पर इन इन जजेस को अपॉइंट करना है, सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ कर नहीं रही है, उसको लेकर कोई यहाँ पर रिस्पॉन्स ही नहीं दे रही है, नाम वो पेंडिंग पड़े हुए हैं। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये पता है क्यों नहीं कर रही है सरकार, क्योंकि यहाँ पर सरकार को एनजीएसी के ऑर्डर को लेकर एक पेन है अभी भी, यानी कि एनजीएसी जो सरकार लेकर आ रही थी ये वाली बॉडी, कॉलेजियम सिस्टम को ख़त्म कर कर इसको सुप्रीम कोर्ट ने ख़त्म कर दिया इस कमीशन को, बोला नहीं कॉलेजियम सिस्टम ही काम करेगा। इसी का अभी भी यहाँ पर पेन है, इसी का अभी भी दर्द है सरकार को, जिसकी वजह से यहाँ पर जो पोस्टिंग है ना वो अभी भी डिले हो रही है। नाम के अंदर अभी भी यहाँ पर बहुत पेंडिंग देखने को मिल रहा है। सुप्रीम कोर्ट जो भी यहाँ पर सजेशन दे रहा है सरकार को, वो बेसिकली उसका कोई रिस्पॉन्स सरकार नहीं दे रही है। क्यों? क्योंकि एनजेसी का ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया था। तो ये बेसिकली एक टसल सा आज के समय पर आपको देखने को मिल रहा है सुप्रीम कोर्ट और गवर्नमेंट के बीच में। I hope आपको यहाँ पर ये पूरा का पूरा इशू क्लियर हो चुका है कि एग्जैक्टली क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं, ग्यारह नवंबर को क्या बोला और अट्ठाईस नवंबर को क्या बोला। क्लियर हो गया? नीचे बता देना, हाँ क्लियर हो गया। अब करना क्या है, ये तो आपने करंट इशू पढ़ लिया कि क्या सिचुएशन चल रही है। आने वाले समय पर एक आध Editorial लिख जाएंगे तो इसके ऊपर तो आप उसको आराम से समझ पाओगे। अब करना क्या होगा, इसका बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन पढ़ना होगा जहां से आपको सवाल बनता हुआ देखने को मिलेगा। जैसे इस आर्टिकल में दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं पढ़ने के लिए, एक तो यहाँ पे कॉलेजियम सिस्टम जिसके बारे में लगभग कुछ बातें मैं आपको बता ही चुका हूँ, और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है एनजीएसी। आओ दोनों का ही डिस्कशन करते हैं। सारे रेलिवेंट पॉइंट्स आपको नीचे स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, बस खाली आप ध्यान से सुनते हुए चलना। तो अगर हम लोग एनजीएसी के बारे में बात करते हैं, मैंने आपको बता दिया नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन इसकी फुल फॉर्म है। दोबारा दोबारा बता रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में ये चीज़ें बैठ जाएँ। तो होता यह है, ये तारीख थी सोलह अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह। सोलह अक्टूबर 2015 में क्या हुआ था, चार एक मेजोरिटी वर्डिक्ट आया था, यानी सुप्रीम कोर्ट का यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने एक केस देखा और उस केस के तहत यहाँ पर फोर इस टू वन का यहाँ पर एक ऑर्डर आप कह सकते हो वो आया, यानी सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, जिसके अंदर चार जजों ने यहाँ पर एक तरीके से चार जजों का फैसला सेम था और एक जज यहाँ पर उसका फैसला सेम था। ये फोर इस टू वन में स्प्लिट हो गया, ठीक है ना। तो बात यहाँ पर बताई गई, ये जजमेंट था किस चीज़ को लेकर, ये था नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन को लेकर, ये जो एनजीएसी है ना इसको लेकर। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस वाले केस को देखा और इस केस को देखते हुए बोला कि जो ये आप नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन लेकर आए हो, या फिर इसके साथ साथ जो नेशनल जुडिशियल मैंने आपको बताया जो कमीशन वाली जो बॉडी लेकर आए हो ना, ये कहीं ना कहीं अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, असंवैधानिक है। क्यों? क्योंकि ये जुडिशरी की जो इंडिपेंडेंसी है इसको यहाँ पर अफेक्ट करती है। अभी इसको कैसे अफेक्ट करती है ये मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था, इस वजह से मैंने डायरेक्टली यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी है। मैं आपको फिर से कनेक्ट कर कर बता देता हूँ। हुआ ये था, कॉलेजियम सिस्टम की जगह इसको लेकर आया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर इस बॉडी को ही हटा दिया, बोल दिया कि देखो भैया यहाँ पर क्या है ना, ये हमारी इंडिपेंडेंसी को अफेक्ट कर रहा है, ठीक है ना। तो इस वाले केस को यहाँ पर पाँच जज ने देखा था, चार इस टू एक का यहाँ पर यह जजमेंट आया। चार लोगों ने मिलकर बोला कि हाँ बिल्कुल जो ये एनजीएसी है ना ये असंवैधानिक है। अब आपको क्लियर हो गया, ये बात यहाँ पर देखने को मिली थी। ये कब की बात है, दो हज़ार पंद्रह में। दो हज़ार पंद्रह में ये काम कर दिया गया था। तो एनजीएसी थी फाइनली था क्या, इसको हम थोड़ा डिस्कस करते हैं।
ये बेसिकली एक ऐसी बॉडी है जो कि यहाँ पे क्या करती है, अगर ये बॉडी होती तो क्या करती, इस बॉडी का काम ये होता कि हमारे जो जजेस हैं ना उनका अपॉइंटमेंट और उनका ट्रांसफ़र करने का ये काम करती, ठीक है ना। जो भी हमारी हायर जुडिशरी है उसके अंदर जो भी जजेस का अपॉइंटमेंट ट्रांसफ़र है वो यहाँ पर ये एनजीएसी देखता, जो कि आज के समय पर कॉलेजियम सिस्टम देखता है। ये बात आपको समझ में आ गई, ठीक है ना। तो एनजीएसी को जब लेकर आया गया था तो एक नया आर्टिकल ऐड किया गया, आर्टिकल 124A, जो कि यहाँ पर एनजीएसी के कंपोजिशन के बारे में बताता था, यानी कि इसके अंदर कौन कौन लोग होंगे उसके बारे में इंफॉर्मेशन देता था, ठीक है ना। तो ये जो बिल लेकर आया गया था इसमें मेजर मकसद था कि हम लोग क्या कर सकें, जजेस को यहाँ पर अपॉइंट कर सकें, इनका ट्रांसफ़र कर सकें। तो इस बिल के अंदर यहाँ पे बोला गया कि ये जो कमीशन बनेगा ना, ये कमीशन बना नहीं, ये कमीशन जो बनेगा इसके अंदर कौन कौन से लोग होंगे। एक तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, चलो सीजीआई हो गए। उसके बाद यहाँ पर दो सीनियर जजेस होंगे सुप्रीम कोर्ट के, चलो ये भी हो गए। उसके अलावा यहाँ पर वैसे तो कॉलेजियम सिस्टम में कौन कौन होता है, तो वैसे तो कॉलेजियम सिस्टम में हमारे सीजीआई होते हैं और यहाँ पर चार सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं, ये पांच लोगों का कॉलेजियम बनता है। लेकिन जो ये बॉडी आ रही थी ना, इसके अंदर एक सीजीआई को रखा गया, दो जजेस रखे गए और हमारे लॉ मिनिस्टर को भी यहाँ पर रखा गया। लॉ मिनिस्टर के साथ साथ यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट पर्सनस होंगे जिनको नॉमिनेट किया जाएगा कमेटी के माध्यम से, है ना। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया होंगे, लोकसभा के जो एक तरीके से अपोजिशन पार्टी के लीडर होंगे, ये सब लोग यहाँ पर इस बॉडी के अंदर होंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर आप कह सकते हो एक पर्सन होगा शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब या ओबीसी से। उसके बाद में एक पर्सन माइनॉरिटी या विमेन से भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये सब लोग यहाँ पर आ गए, जबकि कॉलेजियम सिस्टम में कोई भी नहीं था, केवल और केवल जजेस थे। लेकिन अब यहाँ पर एनजीएसी के अंदर ये सभी लोग आ रहे थे जो कि आपस में डिस्कशन करने के बाद में जजेस को अपॉइंट करते या ट्रांसफ़र करते। तो वही बात यहाँ पर बताई जा रही है, ठीक है ना। लेकिन क्या हुआ, ये एनजीएसी फाइनली आ नहीं पाया, इसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। एक बात और ध्यान रखना, ये जो एनजीएसी को लेकर आया जा रहा था, ये कमीशन लेकर आया जा रहा था, ये 99 अमेंडमेंट एक्ट के तहत लेकर आया जा रहा था। 99 अमेंडमेंट एक्ट जो 2014 वाला है ना, इसको तहत लेकर आया, इसको ले, मतलब ये अमेंडमेंट करने के बाद में, ये संशोधन करने के बाद में लेकर आया गया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर इस अमेंडमेंट को ही स्ट्रक डाउन कर दिया, इसको यहाँ पर स्ट्रक डाउन कर दिया, ख़त्म कर दिया, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन को ही ख़त्म कर दिया, बोल दिया ये असंवैधानिक है, ठीक है ना। ये हमने डिस्कस कर लिया। तो आप कहोगे सर इतना ज़्यादा डिटेल में क्यों बता रहे हो, इतनी बार बार चीज़ों को क्यों बढ़ा रहे हो, क्योंकि आप दिमाग में आपके बैठ जाए इसलिए बताया जा रहा है। अच्छा ऐसा क्यों, सवाल वगैरह बन जाएगा क्या? हाँ बिल्कुल। आप थोड़ी टेस्टिंग करते हैं कि आप पहले सवाल बनाए हैं। हाँ देखो, UPSC ने साल 2019 में, ज़्यादा पुराना सवाल भी नहीं है, साल 2019 में ये सवाल पूछा था। सवाल क्या था, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. आपको यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट है हमारे संविधान के अंदर में, इसने इंट्रोड्यूस किया एक आर्टिकल जो कि यहाँ पर बोलता है कि जो प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन है वो जुडिशियल रिव्यू के परे है, जुडिशियल रिव्यू के बाहर है यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन। ये बात यहाँ पे चवालीसवां अमेंडमेंट बोलता है, ये बात बोल दी गई इस पहले स्टेटमेंट में। दूसरे स्टेटमेंट में बोला गया कि जो सुप्रीम कोर्ट है इसने ninety ninth amendment to the constitution जो हुआ था, निन्यानवे वाला अमेंडमेंट जो हुआ था, इसको स्ट्रक डाउन कर दिया। और स्ट्रक डाउन करते हुए यहाँ पर ये बोला कि ये अमेंडमेंट कहीं ना कहीं जो जुडिशरी है उसकी इंडिपेंडेंसी का वॉयलेशन करता है, उसके इंडिपेंडेंसी का हनन करता है। ये बात यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोली। तो इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है ये आपसे पूछा गया। नीचे option A one only, option B two only, option C दोनों सही हैं, या फिर ऑप्शन डी दोनों में से कोई सा भी सही नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है केवल और केवल ऑप्शन नंबर टू। तो option number two is the correct answer, क्योंकि अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था एनजीएसी के बारे में, क्योंकि यहाँ पर नाइन्टी नाइन अमेंडमेंट को स्ट्रक डाउन करते हुए यहाँ पे बोला जुडिशरी की इंडिपेंडेंसी का वॉयलेशन हो रहा है, ठीक है ना। तो ये बात आपको क्लियर हो गई। तो ऐसे सवाल यहाँ पर बन गया था। उसके अलावा ये तो बात हो गई प्रीलिम्स की। अब मैं आपको दिखाता हूँ मेंस के अंदर। तो मेंस में भी यहाँ पर सवाल बन गया था और लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो ये इसी ईयर पूछा गया था, यानी कि 2019 में ही। मेंस में आप देखोगे तो सवाल ये था, critically examine the Supreme Court judgment on National Judicial Appointment Commission Act 2014। आपको यहाँ पर बताना है डिटेल से यहाँ पर कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट क्या था इस एनजीएसी को लेकर, है ना। तो इसके बारे में पूछ लिया गया था, डेढ़ सौ शब्दों में आपको ये आंसर लिखना था। वैसे आप ट्राई कर सकते हो आंसर लिखने के लिए, मैंने आपको वैसे बता ही दिया सारी इन्फॉर्मेशन, तो एक कोशिश कर सकते हो, ठीक है ना। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। नाउ आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा काम करना, मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दो। एक छोटा सा टारगेट रखा है फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप लोग अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ में आप लोग मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये वाला प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। साथ ही साथ में आपसे जो भी सवाल पूछे जाते हैं उसका आंसर नीचे कॉमेंट सेक्शन में पूरी तरह से देने की कोशिश क्या करो। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। देखो पूरे डिस्कशन में आपको बहुत मज़ा आएगा। मैंने सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों को यहाँ पर इंक्लूड किया हुआ है और ख़ास बात यह है कि जहाँ जहाँ पर मुझसे पॉसिबल हो पाया है मैंने वहाँ वहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी लगाए ताकि आप देख सको कि हाँ बिल्कुल मैं सही रास्ते पर हूँ और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अपने पढ़ाई कर रहा हूँ, अपने UPSC के सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाई कर रहा हूँ, है ना, पढ़ाई कर रहा हूँ या कर रही हूँ। तो इस वजह से यहाँ पर थोड़ा वीडियो लेट भी हो जाता है, लेकिन उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं अगर आपको एक क्वालिटी कंटेंट मिले तो। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ देखो, यहाँ पर वीडियो आजकल से आज तो काफ़ी लेट हो जाएगा, मुझे पता है। दिक्कत ये हो रही है कि जो Newspaper है वो काफ़ी लेट आ रहा है यार, मतलब साढ़े चार बजे के आसपास Newspaper अपलोड होता है। तो इस वजह से सारे ही सेशंस जितने भी यूट्यूब पर है वो काफ़ी लेट हो चुके हैं, क्योंकि जब से इन्होंने यहाँ पर The Hindu वालों ने अपना एडिशन चेंज किया है, आपको पता होगा बीच में एडिशन चेंज हो चुका है पूरी तरह से। पहले अखबार अलग तरीके से आया करता था, ये काम अभी पिछले एक डेढ़ महीने के अंदर ही हुआ है। तब से यहाँ पर पूरी वेबसाइट चेंज हो चुकी है। वेबसाइट पे ना आर्टिकल पब्लिश होते हैं और सुबह सुबह अगर बैठो Newspaper ओपन करने के लिए तो वो दिखाता है कि Newspaper आज इशू ही नहीं हुआ है।
और ऐसा दिखाता रहता है दस मिनट पंद्रह मिनट आधे घंटे तक। फिर उसके बाद धीरे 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 करके अलग अलग एडिशंस पब्लिश होते हैं। तो वो एक प्रॉब्लम आ रही है, जबकि पहले ऐसा होता था तीन बजे के आसपास यहाँ पे आर्टिकल्स वेबसाइट पर पब्लिश हो जाने शुरू हो जाते थे, मैं पढ़ लेता था, तो इस वजह से वीडियो मॉर्निंग में साढ़े छः बजे तक आ जाया करता था वो। तो ये प्रॉब्लम है, ऑब्वियसली बात, जब Newspaper ही नहीं होगा तो फिर डिस्कशन किस बात का, और ये चीज़ यार मेरे हाथ में है भी नहीं, तो इस वजह से मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूँ, ठीक है ना। तो ये बात यहाँ पर आप लोग ज़रूर से ध्यान में रखकर चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकते हो, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों की प्रॉब्लम मैं समझ सकता हूँ कि वीडियो लेट हो जाता है, लेकिन उसके पीछे का रीज़न भी तो आप लोगों को समझना होगा कि हाँ क्यों लेट हो रहा है आखिरकार। चलो फ़िलहाल यहाँ पे कोशिश करेंगे और ज़्यादा जल्दी जल्दी पॉसिबल, जितना मेरे से पॉसिबल हो पाता है मैं उतना ट्राई करने की कोशिश करता हूँ कि हाँ जल्द से जल्द वीडियो अपलोड कर दिया जाए। आप कर क्या सकते हो कि अगर वीडियो जिस दिन लेट आ रहा है ना, आप उसके अकॉर्डिंग अपना शेड्यूल जो है वो थोड़ा चेंज कर लिया करो। कुछ चीज़ें जो आपको पढ़नी है बाद में वो पहले पढ़ लो उतने टाइम में, उससे आपको ढेर सारा फ़ायदा हो जाएगा, आपका टाइम बच जाएगा, पढ़ना तो वो बाद में है ही, आप अभी कवर कर लोगे उसको। तो इस प्रकार से यहाँ पर शेड्यूल के अंदर कुछ चेंजेस कर सकते हो। चलो यहाँ पर आप देखोगे ये जो पिक्चर है, इस पिक्चर को पढ़ना होगा। पिक्चर को क्यों पढ़ना होगा, तो पिक्चर में अभी यहाँ पर एक स्टैचू बनाया जा रहा है और उस स्टैचू के आपको केवल पैर दिख रहे होंगे। अब ये स्टैचू किन का है? ये स्टैचू है हमारे डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी का। कहाँ पे बनाया जा रहा है? हैदराबाद के अंदर। काम चल रहा है अभी स्टैचू को लेकर, जैसा आप लोग देख पा रहे होंगे। कितने ऊंचाई का स्टैचू है? 125 फीट का, ब्रॉन्ज और स्टील से बना हुआ ये स्टैचू है। कहाँ पर? हैदराबाद के अंदर। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो स्टैचू है इसके साथ साथ यहाँ पर जो म्यूज़ियम है ये बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ है। और ये कहाँ पे फैला हुआ है? हैदराबाद के अंदर जो हुसैन नगर, आ, हुसैन सागर, सॉरी हुसैन सागर जो लेक है ना, उसके पास में ही आपको यहाँ पर ये पूरा का पूरा स्टैचू और म्यूज़ियम देखने को मिलेगा, ठीक है ना। ये बात आपको क्लियर हो गई। अब डॉक्टर बी आर अंबेडकर कौन है वैसे सभी को पता है, किसी को बताने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, है ना। हमारे संविधान के एक आर्किटेक्ट हैं, संविधान के निर्माता के तौर पर यहाँ पर ये देखे जाते हैं। उसके बाद बोला ये गया कि इस स्टैचू को तो अभी तैयार किया जा रहा है, इसका उद्घाटन कब होगा? फिर इसका उद्घाटन होगा इनकी बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर। अभी बर्थ एनिवर्सरी इस साल थोड़े टाइम पहले ही सेलिब्रेट करी गई थी, आपको याद भी आ रहा होगा, ठीक है। चलो सर आपने इतना सारा बता दिया आर्टिकल के अंदर, ये सही है, लेकिन करना क्या, कुछ पढ़ना है क्या इस पिक्चर में से? हाँ बिल्कुल, डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी के बारे में पूरी आपको मतलब जितनी भी हिस्ट्री है वो सब कुछ कवर करके रखनी होगी। सवाल कहीं से ही बन सकता है, पहले बना है, कैसे बनाए डिस्कस करेंगे। तो देखो मैं आपको बता दूं, वैसे अब की साल की बात है, यानी जो अप्रैल का महीना निकला है, तो 14 अप्रैल को डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी की हमने वन थर्टी फर्स्ट बर्थ एनिवर्सरी का सेलिब्रेशन किया था, एक सौ इकतीसवीं बर्थ बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई थी। तो अब जो नेक्स्ट बर्थ एनिवर्सरी आएगी उस बर्थ एनिवर्सरी पर इनका जो ये स्टैचू है वो यहाँ पर इसका उद्घाटन किया जाएगा। तो अगले साल पूरी तरह से पॉसिबिलिटी है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब को लेकर एक क्वेश्चन बन सकता है, जैसे अब की बार स्टैचू ऑफ इक्वालिटी को लेकर क्वेश्चन बन गया था, है ना, याद आ रहा होगा आपको, रामानुजाचार्य जी के स्टैचू को लेकर एक सवाल बन गया था क्योंकि कुछ टाइम पहले उस उस स्टैचू का उद्घाटन किया गया था। तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर कौन है? तो बेसिकली एक सोशल रिफॉर्मर थे, जूरिस्ट, इकोनॉमिस्ट, ऑथर, उसके बाद स्कॉलर, थिंकर, ये सभी कैटेगरीज आपको देखने को मिलेगी। इन सभी प्रोफेशंस को यहाँ पर उन्होंने फॉलो किया। बर्थ की अगर हम लोग बात करें तो इनका जन्म होता है 1891 में माओ के अंदर, यानी कि जो कि आज के समय पर मध्य प्रदेश के अंदर है। इनकी प्रोफाइल के बारे में बात करें तो इनको फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की तरह देखा जाता है, यानी कि जो हमारा भारतीय संविधान है उसके जनक कहलाए जाते हैं और इंडिया के पहले लॉ मिनिस्टर भी हैं। भारत के पहले जो लॉ मिनिस्टर हैं वो यहाँ पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे। उसके साथ साथ जो हमारा संविधान बन रहा था उस संविधान के पीछे जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी, जो पूरी कमेटी यहाँ पर तैयार की गई थी जो संविधान को बना रही थी, उसके चेयरमैन भी थे। साथ ही साथ में यहाँ पर ये जाने जाते हैं कि जो दलित से थे, दलित के साथ साथ जो सोशली बैकवर्ड क्लासेस थी उनके राइट्स के लिए, उनके हकों के लिए यहाँ पर उन्होंने खूब लड़ाई करी है। तो ये तो आपको यहाँ पर इनके ब्रीफ प्रोफाइल के बारे में पता चला। बाकी और कॉन्ट्रीब्यूशंस के बारे में हम बात करें तो इन्होंने जो महाड सत्याग्रह हुआ था ना, महाड सत्याग्रह, इसको यहाँ पर लीड किया था मार्च 1927 में। ये सत्याग्रह हिंदूज़ का अगेंस्ट में चल रहा था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मतलब हिंदूज़ में कुछ लोग ऐसे थे जो कि जो म्यूनिसिपल बोर्ड का डिसीजन है उसके अगेंस्ट में तो उसको अपोज कर रहे थे, तो उसके बेसिस पर यहाँ पर सत्याग्रह चला था। उस सत्याग्रह को यहाँ पर लीड किया था डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब ने। तो 1927 में यहाँ पर इस सत्याग्रह को लीड किया गया था। उससे पहले 1926 में जो म्यूनिसिपल बोर्ड ऑफ महाड़ था ना महाराष्ट्र, इन्होंने यहाँ पर एक ऑर्डर पास किया था और ऑर्डर यहाँ पर यह था कि जितनी भी टैंक होंगे ना वो टैंक सभी कम्युनिटीज़ के लिए ओपन होंगे, यानी जो पानी पीने वाला टैंक है वो सभी कम्युनिटीज़ के लिए ओपन होगा। उससे पहले यहाँ पे हो क्या रहा था, इस ऑर्डर से पहले क्या हो रहा था कि जो अनटचेबल्स थे ना उनको अलाउ ही नहीं किया जा रहा था पानी पीने के लिए उस महाड़ टैंक से, उनको इजाज़त नहीं थी कि वो महाड़ टैंक से पानी पी सकें। तो इसको लेकर यहाँ पर म्यूनिसिपल बोर्ड ने आप कह सकते हो कि एक ऑर्डर पास किया कि सबके लिए यहाँ पर ये टैंक ओपन रहेगा, जिस ऑर्डर के अगेंस्ट में कुछ लोग खड़े हुए और कुछ लोगों के अगेंस्ट में यहाँ पर महाड़ सत्याग्रह चला, ये मैंने आपको बताया। उसके बाद में जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस हुई थी, इतिहास में आप पढ़ोगे इनके बारे में, तो उन तीनों के तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस के अंदर बी आर अंबेडकर साहब ने पार्टिसिपेट किया था। 1932 में आप देखोगे तो इन्होंने पूना पैक्ट भी साइन किया महात्मा गांधी जी के साथ में। फिर उसके बाद में आप देखोगे कुछ यहाँ पर सीट्स जो हैं वो रिजर्व कर दी गई थी डिप्रेस क्लास के लिए, और वो जो सीट्स डिप्रेस क्लास के लिए रिजर्व करी गई थी वो बढ़ गई थी कुछ टाइम के समय में, 71 से लेकर 147 हो गई थी। ये सब आप लोग यहाँ पर पॉलिटी और हिस्ट्री में थोड़ी थोड़ी चीज़ें पढ़ोगे, मैं आपको कुछ काम की चीज़ें बता रहा हूँ बस खाली डायरेक्ट। जैसे अब यहाँ पर कुछ काम की चीज़ें ये आती हैं जो कुछ फैक्चुअल डेटा है। सबसे पहली बात 1936 में आप देखोगे तो इनको इलेक्ट किया गया था बॉम्बे लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर एक लेजिस्लेटर के तौर पर। फिर इनको यहाँ पे अपॉइंट किया गया एग्जीक्यूटिव काउंसिल के अंदर में एज अ लेबर मेंबर 1942 के अंदर में। फिर 1947 में देश आज़ादी के टाइम पर डॉक्टर अंबेडकर साहब ने हमारे प्राइम मिनिस्टर का, यानी उस समय पर जब देश आज़ाद हो गया था आपको पता होगा, तो सबसे पहले पीएम कौन थे? नेहरू जी थे। तो नेहरू जी ने यहाँ पर इन्वाइट किया था डॉक्टर बी आर अंबेडकर को एक मिनिस्टर ऑफ लॉ बनने के लिए, उनको लॉ मिनिस्टर बनाने के लिए बेसिकली। तो यहाँ पे आप कह सकते हो उस समय देश की आज़ादी के बाद में जब सब कुछ सही हो रहा होता है तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने, नेहरू जी ने यहाँ पे डॉक्टर बी आर अंबेडकर को बुलाया और यहाँ पर इनको मिनिस्टर ऑफ लॉ जो है ना, ये वाला जो मंत्रालय है वो यहाँ पर संभालने के लिए दिया। अब उसके बाद यहाँ पर ये कहानी ऐसी आगे बढ़ती रहती है। बाद में क्या होता है, इन्होंने यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ लॉ के अंदर काम करने के बाद में आप कह सकते हो उस कैबिनेट से रिज़ाइन कर दिया 1951 में। फिर कैबिनेट से रिज़ाइन कर दिया क्योंकि हिंदू कोड बिल को लेकर कुछ डिफरेंसेस थे, इनके ओपिनियंस अलग थे, बाकी लोगों के ओपिनियंस अलग थे, उसके बेसिस पर इन्होंने रिज़ाइन ही कर दिया। और रिज़ाइन करने के बाद में यहाँ पर ये बुद्धिज़्म के अंदर कन्वर्ट हो गए। इनकी मृत्यु होती है 6 दिसंबर 1956 के अंदर। जो चैत्य भूमि है ना, ये एक यादगार जगह देखने को मिलती है डॉक्टर बी आर अंबेडकर को लेकर। मुंबई के अंदर आपको ये जगह देखने को मिलेगी। और फिर उसके बाद में इनको एक हाईएस्ट सिविलियन ऑनर का अवार्ड, यानी कि जो भारत रत्न अवार्ड है, उससे सम्मानित किया गया 1990 में। इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स किए हुए हैं, इनके कुछ जर्नल्स हैं, जर्नल्स के नाम ध्यान रखना। मूक नायक लेकर आए गए थे उनके थ्रू, उसके बाद यहाँ पर बहिष्कृत भारत, उसके बाद समथा, देन उसके बाद यहाँ पर जनता। कुछ इस प्रकार से यहाँ पर इंपॉर्टेंट जर्नल्स लेकर आए, कुछ इंपॉर्टेंट किताबें लिखी, किताबें जैसे कि एनहेलेशन ऑफ कास्ट, उसके बाद में बुद्धा और कार्ल मार्क्स, द अनटचेबल करके यहाँ पर एक बुक है, then Buddha and his Dharma, then उसके बाद the rise and fall of Hindu women. कुछ इस प्रकार के इंपॉर्टेंट बुक्स आपको देखने को मिलेंगी जो कि इन्होंने लिखी हुई हैं। और फिर कुछ ऑर्गेनाइजेशन है, कुछ पार्टीज़ है जो कि इन्होंने बनाई थी, जैसे कि यहाँ पर बहिष्कृत हितकारिणी सभा 1923 में इनके थ्रू बनाया गया, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी इन्होंने बनाई थी 1936 के अंदर, शेड्यूल्ड कास्ट फेडरेशन इन्होंने बनाया था 1942 में। तो कहोगे बाप रे इतनी सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, सवाल सर यहाँ से नहीं बन सकता। मतलब सोच रहे होंगे कि सर क्या ही पढ़ा रहे हो, फालतू में टाइम वेस्ट कर रहे हो हमारा भी, क्या ये पढ़ना चाहिए हमें? बिल्कुल पढ़ना चाहिए। एग्जाम्पल देखो, UPSC ने साल 2012 में यहाँ पर प्रीवियस ईयर में क्या सवाल पूछ लिया, कहाँ से सवाल आया था आप ये देखो। इतनी डिटेलिंग आपको फालतू में नहीं पढ़ाई गई है, मैं आपका यहाँ पर एक एक टाइम की रिस्पेक्ट कर रहा हूँ। इतनी डिटेलिंग फालतू में क्यों नहीं पढ़ाई जा रही है, क्योंकि आप यहाँ पर देखो UPSC ने साल 2012 में सवाल क्या पूछा था, which of the following parties were established by doctor B R Ambedkar. यहाँ पर तीन पार्टीज़ के नाम दिए गए, पूछा गया इन तीनों पार्टीज़ में से कौन कौन सी पार्टीज़ हैं जो कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब ने बनाई थी। Option A the peasant and workers party of India, option B all scheduled caste federation, option C the independent labour party. इसको सॉल्व कर पाओगे? कहोगे हाँ सर सॉल्व कर पाएंगे क्योंकि हमने पढ़ा है अभी। क्या पढ़ा कि ये दो जो दो लास्ट वाली पार्टी हैं, सेकंड और थर्ड वाली, इसको यहाँ पे डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब ने एस्टेब्लिश करी है। पहले वाली का पता नहीं, पहले वाली के बारे में हमने पढ़ा ही नहीं है। सेकंड एंड थर्ड हमारे हिसाब से करेक्ट आंसर होना चाहिए। तो क्या सेकंड एंड थर्ड हमारे ऑप्शन में है? हाँ बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है ना, तो ऐसे भी सवाल बन जाते हैं।
तो 2012 में इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन सॉरी इस पार्टी को लेकर पूछ लिया गया, उसके बाद यहाँ पर किसी ऑर्गेनाइजेशन को लेकर या कैसा भी सवाल बने, इतनी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको प्रोवाइड करवा। मतलब आप हिस्ट्री में पढ़ोगे ना तो आपका एक स्टैटिक डेटा भी यहाँ पर प्रोवाइड मतलब कवर होगी हो चुका है। वहाँ पे आप जब किताब के अंदर से पढ़ोगे इनके बारे में तो भी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, वो किताब वाली बात आपको यहीं से कवर करवा दी गई है। तो इस प्रकार से आपको करंट अफेयर को अपने स्टैटिक डेटा से लिंक करना है कि करंट अफेयर में क्या चल रहा है, इसको आपने अपने बुक से लिंक किया और बुक से लिंक करने के बाद भी आपने पीवाईक्यू से लिंक कर दिया, काम खत्म। ये है प्रिपरेशन का एक बेस्ट तरीका। आगे आते हैं। नाउ यहाँ पर आता है अगला आर्टिकल। अगला आर्टिकल भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इंडिया फ्रांस के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। देखो इंडिया और फ्रांस दोनों मिल दोनों ने मिलकर अभी डिस्कस कर रहे हैं अपने डिफेंस इंडस्ट्रियल टाइज को। क्या डिस्कशन किया है मैं आपको समझाता हूँ। अच्छा, फ्रांस को क्या करना है एक बार मैप में अच्छे से जाकर देख लेना। यहाँ पे क्या है, वीडियो लेट हो जाता है तो मैं मैप लगाना थोड़ा सा भूल जाता हूँ, बट आप लोग प्लीज़ जो अब मैं बोलता हूँ फ्रांस को देख सकते हो मैप में अच्छे से, इसके आसपास के कंट्रीज़ को देख सकते हो, किस किस के साथ में ये बॉर्डर्स को शेयर करता है, वो चीज़ें चेकआउट कर सकते हो। तो हुआ क्या, इंडिया और फ्रांस ने मिलकर कल के दिन यानी मंडे में कुछ डिस्कशन किया। डिस्कशन कौन से टॉपिक पर किया गया? टॉपिक ये था defence industrial corporation sorry cooperation. जो हमारा डिफेंस का सेक्टर देखने को मिलता है उस डिफेंस के मामले में किस प्रकार से फ्रांस और इंडिया साथ में मिलकर और बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं, ये एक मेजर फोकस था इस मीटिंग का, इस डिस्कशन का। जहाँ पे एक और फोकस दिया गया मेड इन इंडिया के ऊपर कि मेक इन इंडिया को हमें प्रमोट करना है। मेक इन इंडिया के साथ साथ एक और फोकस दिया कि किस प्रकार से फ्रांस और इंडिया दोनों मिलकर मैरीटाइम कोऑपरेशन को और मजबूत कर सकते हैं, है ना। समुद्र वाले इलाके में साथ में मिलकर कैसे और ज़्यादा अपने रिलेशंस को एस्टेब्लिश कर सकते हैं। और अभी आपको पता होगा रिसेंटली गरुड़ एक्सरसाइज भी न्यूज़ में थी। गरुड़ एक्सरसाइज यहाँ पर एक ऐसा अभ्यास है जो कि इंडिया और फ्रांस के बीच में होता है, है ना। इससे पहले कुछ और इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज भी यहाँ पर अभी इंडिया और फ्रांस के बीच में कंडक्ट करवाई गई हैं। तो यह डिस्कशन हुआ। एक साइड हमारे डिफेंस मिनिस्टर थे राजनाथ सिंह जी, जिससे आप लोग देख पा रहे होंगे, दूसरी तरफ फ्रेंच मिनिस्टर है सेबेस्टियन लेकोमो। तो नाम ध्यान रखने की आवश्यकता नहीं है उनके कि किस किस के बीच में मीटिंग हुई, ऐसी मीटिंग्स होती रहती हैं, कितने या, नाम याद रखोगे, है ना। तो या नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन किस टॉपिक के ऊपर चर्चा हुई है ये ध्यान रखना है। फोकस किया गया कि कैसे इंडिया और फ्रांस साथ में मिलकर डिफेंस के मामले में प्रोडक्शन कर सकते हैं, साथ में मिलकर आने वाले समय में प्रोडक्शन करेंगे, कोऑपरेशन करेंगे डिफेंस के मामले में और मैरीटाइम कोऑपरेशन में। उसको लेकर यहाँ पर ये चर्चा की गई है दोनों मिनिस्टर्स के बीच में। क्लियर हो गया, क्योंकि ये जो कॉपरेशन है ये बहुत हेल्प करेगा अगेन इंडिया को मेक इन इंडिया वाला जो प्रोजेक्ट है इसको आगे बढ़ाने में, है ना। यहाँ पर हम लोग काफ़ी कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें डेवलप कर पाएंगे फ्रांस की हेल्प से, क्योंकि आपको पता होगा डिफेंस के मामले में फ्रांस ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा आगे आपको देखने को मिल जाता है, तो यहाँ से हम लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी इस कोऑपरेशन के माध्यम से। उसके साथ साथ बताया गया कि ये तो चलो डिफेंस के मामले में हम समझ गए कैसे कोऑपरेशन मिलेगा, ये बताओ मैरीटाइम कोऑपरेशन कैसे मिलेगा। समुद्र के मामले में भी यहाँ पर इस इलाके में दोनों कंट्रीज़ कोऑपरेट करेंगी। क्यों? क्योंकि फ्रांस ना आज के समय में इंडियन ओशन कमीशन और इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम, ये दो अलग अलग बॉडीज़ आपको देखने को मिलेंगी। दोनों बॉडीज़ का चेयरपर्सन यहाँ पर फ्रांस ही है, क्योंकि इनके जो चेयर होती है ना वो हर साल बदलती रहती है, यानी टाइमली यहाँ पर चेंजेस होते रहते हैं। इंडियन ओशन कमीशन की यहाँ पर जो चेयर है, इसकी जो सीट है वो किसी और कंट्री के पास आ गई, अब इसका टर्म खत्म हुआ किसी फिर दूसरे कंट्री के पास आ गई। ऐसा ही इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम के साथ में भी होता है। लेकिन ये दोनों ही ग्रुप की जो चेयर है, जो आज के समय पर लीडर है, वो यहाँ पर फ्रांस है। फ्रांस के हाथ में यहाँ पर ये मेंबरशिप देखने को मिल जाती है, ठीक है ना। अब बताया जा रहा है कि जो ये विजिट हुई थी यहाँ पे जो फ्रांस के मिनिस्टर आए थे इंडिया के अंदर में, इनको कहाँ कहाँ पे घुमाया गया उसके बारे में चर्चा की गई है, वो आपको पढ़ने की यहाँ पर इतनी आवश्यकता है नहीं, ठीक है। बाकी यहाँ पर दोनों एयरफोर्सेस के बीच में, यानी कि फ्रांस और इंडिया की जो एयरफोर्सेस के बीच में हाल ही में गरुड़ अभ्यास हुआ था, गरुड़ एक्सरसाइज हुई थी, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। जोधपुर के अंदर, जोधपुर के अंदर ये अभ्यास हुआ था, ये मैंने आपको उस समय पढ़ाया भी था। जो भी अभ्यास वगैरह होता है मैं पढ़ाता रहता हूँ, साथ ही साथ में आपको पता होगा। तो ये थी यहाँ पर इस पूरे आर्टिकल की कहानी। तो क्या इस आर्टिकल में से कुछ हमें पढ़ना नहीं है? पढ़ा तो दिया, करंट अफेयर आपने जो करंट इशू है वो तो पढ़ लिया। अब करना क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ क्या निकल रही है इसमें से? हाँ बिल्कुल निकल रही है, दो इंपॉर्टेंट चीज़ें निकल रही हैं जो कि आपको पढ़ना होगा। क्या क्या न्यूज़ में है? इंडियन ओशन कमीशन न्यूज़ में है और Indian ocean naval symposium news में है। ये दोनों बॉडीज़ न्यूज़ में है और इन दोनों बॉडीज़ की चेयरमैनशिप आज के समय पर फ्रांस के पास में है। तो दोनों बॉडीज़ यहाँ पर हैं क्या, दोनों न्यूज़ में है, तो आपको यहाँ पर समझना होगा। चलो एक एक करके मैं आपको बताता हूँ। पहले हम लोग समझेंगे इंडियन ओशन कमीशन के बारे में। तो जब आप लोग मैप ड्रॉ करते हो तो यहाँ पर इंडिया का मैप आपको नीचे से कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है। सदर्न स्टेट्स यहाँ पे सारे के सारे देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको अरेबियन सी देखने को मिल जाता है, इधर बे ऑफ बंगाल देखने को मिल जाता है और फिर उसके बाद में नीचे यहाँ पर ये आपको पूरा का पूरा इंडियन ओशन देखने को मिल जाता है, है ना। इसी इंडियन ओशन की हम लोग बात कर रहे हैं। तो इस इंडियन ओशन को लेकर पूरा एक कमीशन बनाया हुआ है जिसको हम लोग इंडियन ओशन कमीशन के नाम से जानते हैं। इस इंडियन ओशन कमीशन की अगर हम बात करें तो एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, यानी इस कमीशन के अंदर जितने भी कंट्रीज़ इसके मेंबर्स हैं वो सब साथ में मिलकर काम करते हैं। इस बॉडी को कब बनाया गया था? 1984 में इस बॉडी को क्रिएट किया गया। इसका काम क्या है कि जो खासकर इंडियन ओशन में वेस्टर्न साइड में कुछ आइलैंड्स हैं, कुछ पांच आइलैंड्स हैं, उनको यहाँ पे एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाना, उनकी सुरक्षा करने का यहाँ पर एक काम है इस कमीशन का। वो पांच आइलैंड्स कौन कौन से, आपसे डायरेक्ट ही सवाल बन सकता है, तो ध्यान रखना। उन पांच आइलैंड में आता है Madagascar, then Comoros, then La Reunion, यानी कि फ्रांस की यहाँ पर ये ओवरसीज टेरिटरी है, मतलब फ्रांस की कुछ टेरिटरी है ला रियूनियन करके, फिर मॉरिशस, फिर सीचल्स।
ये यहाँ पर पांच आइलैंड्स हैं। मैं अगर मैप मैप ड्रॉ करूँ तो इस प्रकार से इंडिया का मैप देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको इंडियन ओशन देखने को मिलेगा और इसी इंडियन ओशन में यहीं पर आपको नीचे की साइड में मडागास्कर, कोमोरोस, ले रियूनियन, मॉरिशस, सीचेल्स ये देखने को मिल जाएंगे। तो ये जो पांच अलग अलग आइलैंड है ना, ये पांच अलग अलग देश जो आपको देखने को मिल जाते हैं, इनको प्रोटेक्शन देने का काम करता है इंडियन ओशन कमीशन। समझ में आ गई बात। अब इस कमीशन की अगर हम लोग बात करें तो इसके अंदर पांच ऑब्जर्वर भी हैं, पांच ऑब्जर्वर जो कि इस बॉडी को देखने का काम करते हैं। इस ऑब्जर्वर में आप देखो इंडिया भी है, चाइना भी है, यूरोपियन यूनियन पूरा आ जाता है, माल्टा है और साथ ही साथ में एक बॉडी है international organisation of la francophonie, जिसको हम लोग ओ I F के नाम से जानते हैं। ओ I F basically यहाँ पर फ्रांस की एक बॉडी देखने को मिलेगी, फ्रेंच स्पीकिंग नेशंस का यहाँ पर एक कलेक्शन है, ठीक है ना। तो इसके पांच ऑब्जर्वर्स हैं, मैंने आपको बता दिया। वैसे इसके मेंबर्स की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर ये पांच अलग अलग ऐसे आइलैंड्स जिनको यहाँ पर एक प्रोटेक्शन देने के बारे में चर्चा की जाती है, इनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्शन देने के बारे में चर्चा की जाती है। बात क्लियर हो गई, चलो आगे आते हैं। तो सवाल बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है। आप देखोगे 2016 में ऐसी गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल को लेकर सवाल बन गया था। गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में वैसे टोटल कितने मेंबर्स है, ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। यहाँ पे आपसे सवाल पूछा गया कि गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में से, मतलब गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में जितने भी मेंबर्स हैं उनमें कुछ मेंबर्स के नाम यहाँ पर दिए गए हैं। पूछा यह गया कि इन चारों में से कौन सा एक ऐसा देश है जो कि इसका मेंबर नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Iran. Saudi Arabia, Oman, Kuwait ये सारे के सारे गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के मेंबर हैं, जबकि ईरान नहीं है। लेकिन इस सऊदी अरेबिया, ओमान, कुवैत के साथ साथ और कौन कौन से मेंबर्स हैं गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के, फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। तो ये तो आपने पढ़ लिया इंडियन ओशन कमीशन। अब बात करेंगे एक और बॉडी की जिसका नाम है इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम। तो ये क्या है, देखो इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम अपने आप में यहाँ पर एक ऐसा ग्रुप है जो कि क्या करता है, इंडियन ओशन रीजन के अंदर, यानी कि जो इंडियन ओशन मैंने आपको बताया कितनी बार, इस रीजन के अंदर जितनी भी कंट्रीज़ आ रही हैं, जितनी भी कंट्रीज़ यहाँ पर इस ओशन के साथ में अपने बॉर्डर्स को शेयर कर रही हैं, उनकी नेवीज़ को यहाँ पर साथ में लेकर आता है ये इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम। इसका काम यह है कि जितनी भी बॉडीज़ यहाँ पर, जितनी भी कंट्रीज़ यहाँ पर इंडियन ओशन के साथ में बॉर्डर शेयर करती है, उन कंट्रीज़ को साथ में लेकर आया जाए, या फिर इंडियन ओशन के अंदर या इंडियन ओशन से लगे हुए जितने भी देश हैं उनमें कोई डिज़ास्टर आता है, नेचुरल डिज़ास्टर आता है, तो वहाँ पर उस डिज़ास्टर का जो इम्पैक्ट है उसको रोका जा सके, सभी कंट्रीज़ मिलकर उस देश की मदद कर सकें। जो इंडियन ओशन नेवल शिप की जो सिंपोजियम की जो चेयरमैनशिप है, इसकी चेयरमैनशिप भी बदलती रहती है। 2008 से लेकर 10 के बीच में इंडिया के पास चेयरमैनशिप थी, फिर उसके बाद 2010 से 12 यूएई के पास में आई, 2012 से 14 साउथ अफ्रीका के पास, 2014 से 16 ऑस्ट्रेलिया के पास, 2016 से 18 बांग्लादेश के पास, 2018 से 21 इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान के पास, और जो करंट चेयरमैनशिप है वो फ्रांस के पास है। मैंने आपको ऑलरेडी आर्टिकल बता दिया था। 2021 जून के अंदर फ्रांस यहाँ पर इसका चेयरमैन बना था और अभी दो साल तक यहाँ पर ये चेयरमैनशिप रहेगी, दो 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 साल तक रहती है। आपसे सवाल बन सकता है ये भी।
ठीक है ना। तो अभी यहाँ पर इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम में टोटल कितने मेंबर्स हैं? टोटल आपको ये 24 मेंबर देखने को मिल जाते हैं। 24 मेंबर यानी 24 कंट्रीज़ वही कंट्रीज़ है जो कि कहीं ना कहीं इंडियन ओशन में एक दूसरे के मतलब इंडियन ओशन के साथ में बाउंड्रीज़ को शेयर करती हैं, उस ओशन से लगती हुई नज़र आती हैं, है ना। तो वो कंट्रीज़ आपको देखने को मिलेंगी। तो आप कहोगे सर यहाँ पे मैप इस्तेमाल कर लेना चाहिए था। बिल्कुल, मैं गया था गूगल पर मैप डाउनलोड कर रहा था, लेकिन बहुत सारे मैप अवेलेबल हैं, लेकिन वहाँ पर इंडिया का मैप गलत है, उसको गलत ड्रॉ किया हुआ है, क्योंकि आपको पता होगा भारत का नक्शा काफ़ी सारे गलत मैप यहाँ पे यूज़ करे गए हैं, तो इस वजह से मैं उसको यूज़ यहाँ पर नहीं कर सकता बिल्कुल भी, ठीक है ना। तो आप लोग एक बार चेकआउट कर सकते हो, इंडियन ओशन रीजन के बारे में जान सकते हो वहाँ से कि ये इंडियन ओशन से कौन कौन से लिटोरल कंट्रीज़ लगती हैं। वैसे इंडियन ओशन से कितनी कंट्रीज़ लगती हैं? 24 कंट्रीज़ लगती हैं, मैंने आपको बताया। और वो 24 कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं? साउथ एशिया की साइड से आप देखोगे तो इधर Bangladesh, India, Maldives, Pakistan, Seychelles, Sri Lanka, UK आपको देखने को मिल जाएगा। यूके का हो गया, यूके तो बहुत दूर है, देखो उनकी कुछ यहाँ पर टेरिटरी है इंडियन ओशन के अंदर, है ना। फिर बात आती है वेस्ट एशिया की, तो वेस्ट एशिया से यहाँ पर ईरान लगता है, ओमान, सऊदी अरेबिया, यूएई लगता है। फिर ईस्ट अफ्रीका की साइड से फ्रांस लगता है, कहोगे फ्रांस भी बहुत दूर है, तो फ्रांस की अगेन मैंने बोला है कि रीयूनियन करके यहाँ पर एक आइलैंड है, ठीक है, वो यहाँ पे फ्रांस का देखने को मिलेगा इंडियन ओशन में। देन उसके बाद में फ्रांस के बाद Kenya, Mauritius, Mozambique, South Africa, Tanzania, ये सब यहाँ पर इंडियन ओशन के साथ में बाउंड्रीज को शेयर कर रहे हैं। फिर उसके बाद में Indonesia, Australia, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand, Timor Leste, ये सब कंट्रीज़ जो हैं वो इंडियन ओशन के साथ में बाउंड्रीज़ को शेयर करती हैं। हालांकि कि मैंने यहाँ पर मैप का इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन नाम सारे के सारे यहाँ पर दे दिए हैं, आप यहाँ से पढ़ सकते हो। तो ये जो बॉडी है इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम, आपने इसके बारे में समझ लिया। इसका इंपॉर्टेंस भारत के लिए बहुत है, क्योंकि भारत बीचों बीच में आपको देखने को मिलेगा, एक लीडर जैसी कंट्री यहाँ पे आप इस ग्रुप के अंदर देख सकते हो भारत को। तो इससे यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, इन कंट्रीज़ के साथ में अपने रिलेशंस को और मजबूत कर सकते हैं। इंडियन ओशन के अंदर जो चाइना है ना, चाइना जो अपने पैर पसार रहा है, उस चाइना को काउंटर बैलेंस किया जा सकता है, क्योंकि हम अपने रिलेशंस इन कंट्रीज़ के साथ में इंप्रूव करके चाइना को काउंटर कर सकते हैं। ये बात आपको क्लियर हो गई, ठीक है ना। तो आपसे सवाल बन सकता है ना, बिल्कुल बन सकता है। क्या बना है पहले? हाँ देखो, UPSC साल 2017 में इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम को लेकर सवाल बन गया था। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम को लेकर। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो ये आई ओ एन एस है ना, इसका उद्घाटन किया गया था इंडिया में साल 2015 में under the chairmanship of Indian Navy. फिर दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो आई ओ एन एस है ये एक वॉलंटरी इनिशिएटिव है। इसने यहाँ पर इसकी मांग ये की गई है, मतलब ये जो बॉडी है इसकी मांग ये होती है कि समुद्र के अंदर यानी कि जो इंडियन ओशन में जितने भी कंट्रीज़ हैं वो साथ में मिलकर कोऑपरेट करें, इनकी नेवीज़ मिलकर साथ में मिलकर काम करें। जो भी इंडियन ओशन रीजन के लिटोरल कंट्रीज़ हैं उनकी बात की जा रही है, यानी कि इंडियन ओशन से लगी हुई जितने भी देश हैं उनकी बात की जा रही है। कितने देश लगे हुए हैं वो ऑलरेडी मैंने आपको ऊपर बता दिया।
तो इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा सही है? तो आपको लग रहा होगा दूसरा स्टेटमेंट तो सही है बिल्कुल, पहला स्टेटमेंट में अभी भी यहाँ पे हम लोगों को काफ़ी सारी कन्फ्यूजन है। तो अगर पहले स्टेटमेंट में कन्फ्यूजन है तो पहला स्टेटमेंट छोड़ दो, इग्नोर कर दो, दूसरे पे राइट मार दो कि हाँ केवल दूसरा जो है वो करेक्ट है। नीचे जो ऑप्शन दिए गए ना, one only, two only, both one and two, neither one and nor two, तो इसमें करेक्ट आंसर आपको ऑप्शन बी ही देखने को मिलेगा, क्योंकि हमने इसके बारे में पहले वाले के बारे में कुछ पढ़ा ही नहीं है कि इसका उद्घाटन इंडिया के अंदर हुआ 2015 में, ये हमने पढ़ा ही नहीं है। हमने अभी सिर्फ और सिर्फ दूसरा वाला पॉइंट पढ़ा था इस बॉडी के अंदर, तो दूसरा वाला पॉइंट यहाँ पर बिल्कुल सही है इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम के रिगार्डिंग। बात क्लियर हो गई? हाँ क्लियर हो गई। चलो आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। मज़ा आ रहा है, चीज़ें समझ में आ रही हैं, कैसे आपने कवर करना है। नाउ अब आते हैं Editorial Discussion पर। तो आज हमारे पास में दो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हैं, काफ़ी डिटेल से डिस्कस करेंगे। एक Editorial, वैसे दोनों ही The Hindu के हैं। एक आपको लॉस एंड डैमेज अकाउंट को लेकर Editorial देखने को मिलेगा। यहाँ पे लॉस एंड डैमेज अकाउंट को लेकर राइटर ने काफ़ी सारी बातें बोली है। मैं आपको डायरेक्टली बहुत, क्योंकि यहाँ पे कुछ फालतू बातें भी हैं, उन सबको हटाकर सिर्फ क्रिस्प वे में कुछ पॉइंट्स के अंदर ये मामला ख़त्म कर दूंगा। दूसरा Editorial हमारे पास में रेयर अर्थ मेटल्स को लेकर है। रेयर अर्थ मेटल्स को लेकर जो लड़ाई है इंडिया चाइना के बीच में, उसको लेकर बातचीत की जा रही है, उसको यहाँ पर समझेंगे क्या है पूरा का पूरा पर्टिकुलर इशू। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको पता होगा हमेशा Editorial Discussion से पहले हम लोग एक मेंस का क्वेश्चन लेते हैं। तो आज का मेंस का क्वेश्चन क्या है, देखो क्वेश्चन को मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषा में यहाँ पर अवेलेबल करवाने की कोशिश करी है, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने बोला था सर क्वेश्चन को हिंदी में भी अवेलेबल करवाओ। तो, तो आज का क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन यहाँ पर है the real utility of MNREGA was witnessed during COVID nineteen times, comment. क्योंकि आपको पता होगा जो एम जी नरेगा है ना, ये इतना ज़्यादा न्यूज़ में है कि इससे ज़्यादा न्यूज़ में कोई दूसरा आर्टिकल है ही नहीं। Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act के बारे में चर्चा की जा रही है। मैंने आपको बहुत डिटेल से पढ़ा रखा है, काफ़ी एडिटोरियल्स मैंने कवर करवा रखे हैं। तो बात यहाँ पर की जा रही है कि जो मनरेगा है, इसको हम मनरेगा के नाम से भी बोलते हैं, मनरेगा की जो वास्तविक उपयोगिता है, इसका जो यूज़ है ना, वो कोविड में ही दिखाई पड़ा। इससे आप क्या समझते हो, क्या कोविड में यहाँ पर सही तरीके से मनरेगा काम किया या नहीं किया, वो आपके ऊपर यहाँ पर आपके पॉइंट ऑफ व्यूज़ डिपेंड करते हैं। तो इसके ऊपर टिप्पणी कीजिए। Real utility of M G NREGA was witness during Covid times. फटाफट यहाँ पर इसके ऊपर आंसर लिखो, और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing, full form लिखना, आपको मेरा चैनल मिलेगा। लगभग थर्टी नाइन थाउजेंड से ज़्यादा लोग वहाँ पर जुड़ चुके हैं, डेली बेसिस पर आंसर्स लिख रहे हैं। आप भी अपने आंसर्स को लेकर सबमिट करना, और एक कोशिश ये करना कि एटलीस्ट सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू कर लें। जब सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करेंगे तो इससे बहुत सारा फ़ायदा होगा आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल पाएंगे अपने नोट्स में इंक्लूड करने के लिए, और सामने वाले को आप ऐसे फ़ायदा करवा सकते हो कि अगर उनके आंसर में कोई मिस्टेक होती है तो उनको आप बता सकते हो कि आपको यहाँ यहाँ पर करेक्शन की आवश्यकता है। चलो फिर चलते हैं फर्स्ट इंपॉर्टेंट Editorial पर।
तो इस पर्टिकुलर Editorial में अगर हम लोग बात करें, इस ओपिनियन में क्या मेंशन किया गया है कि जो इंडस्ट्री है ना, उसने यहाँ पर अभी जोर दिया है किसके ऊपर, हमारी सरकार के ऊपर, कि सरकार क्या करे, भारत के अंदर इंडिया रेयर अर्थ मिशन करके यहाँ पर एक मिशन को चलाए, एक मिशन को यहाँ पर एस्टेब्लिश किया जाए जिसमें भारत जो है ना वो चाइना के ऊपर जो डिपेंडेंसी है, आज के टाइम पर जो रेयर अर्थ मेटल्स होते हैं ना, मैं आपको बताऊंगा रेयर अर्थ एलिमेंट्स क्या होते हैं। तो जो ये रेयर अर्थ एलिमेंट्स देखने को मिल रहे हैं, इन एलिमेंट्स को लेकर आज के समय पर हम चाइना के ऊपर बहुत ज़्यादा निर्भर हैं। तो यहाँ पे राइटर ने मेंशन किया है कि क्या करना चाहिए, जो भी हमारी सी आई आई वाली इंडस्ट्री है इसको सरकार के ऊपर जोर देना चाहिए ताकि सरकार क्या करे, इंडिया के इंडिया के लिए यहाँ पर एक मिशन को लॉन्च करे जिसका नाम हो इंडिया रेयर अर्थ मिशन। और उस मिशन के तहत हम क्या करें, ढेर सारा जो रेयर अर्थ एलिमेंट्स है वो हम अपने कंट्री के अंदर प्रोड्यूस करें और चाइना के ऊपर से जो निर्भरता है, चाइना के ऊपर जो रिलायंस है उसको ख़त्म करें। वो बात यहाँ पर राइटर कहने की कोशिश कर रहे हैं। तो समझेंगे डिटेल से कि आखिरकार इन्होंने क्या क्या चीज़ें बताई हैं और क्यों बताई हैं। प्लस ये आपको एग्जाम में कैसे हेल्प करेगा, क्या कोई सवाल पूछा गया तो कैसे पूछा गया था वो भी डिस्कस करेंगे। तो रेयर अर्थ मेटल्स के बारे में डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। तो न्यूज़ में यहाँ पर क्या चीज़ देखने को मिलती है, मतलब Editorial लिखा जो जाता है वो बेसिकली कोई चीज़ न्यूज़ में उसकी वजह से लिखा जाता है। न्यूज़ यहाँ पर यह है कि देखो अभी के समय पर जो भारत है ना वो चाइना के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है, चाइना के ऊपर हम लोग निर्भर हैं रेयर अर्थ मिनरल्स के मामले में। हम लोग बहुत सारे जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं ना जो कि बहुत कमी से मिल पाते हैं, इन मिनरल्स को, ये क्या होते हैं आगे मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, डोंट वरी। इन मिनरल्स को हम अभी इंपोर्ट करते हैं। तो जो हमारी कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडिया इंडस्ट्री है, सी आई आई जिसको हम लोग बोलते हैं, इन्होंने सरकार के ऊपर जोर दिया, सरकार से बोला कि आप खुद क्यों नहीं प्राइवेट माइनिंग कर लेते, इंडिया के अंदर आप खुद माइनिंग करो, खुद खुदाई करो और इन अर्थ मिनरल्स को ढूंढो। ये जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं ये भारत के अंदर प्रोड्यूस करो खुद से, क्योंकि चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी बढ़ती जा रही है, इसको कम करना होगा। तो आप देखोगे इंडिया के पास में जो रेयर अर्थ रिजर्व है वो थोड़े से कम है। दुनिया भर में जितने भी कंट्रीज़ हैं उनमें से कुछ ही कंट्रीज़ के अंदर आपको ये रेयर अर्थ जो एलिमेंट्स है वो देखने को मिलते हैं, है ना। तो ये ये जो रेयर अर्थ एलिमेंट्स अगर हम लोग इनकी बात करें, दुनिया भर में जितने भी देखने को मिलते हैं, दुनिया भर में जितने भी भंडार हैं इनके, उसमें से छः परसेंट यहाँ पर इंडिया का कॉन्ट्रीब्यूशन आ जाता है। इंडिया के अंदर रेयर अर्थ रिजर्व्स बहुत ज़्यादा कम है, मैंने आपको बताया, बहुत पहले ही बताया है। लेकिन यहाँ पर चाइना का इसमें एक बहुत बड़ा रोल देखने को मिलता है। चाइना के पास में ढेर सारे ये रेयर अर्थ एलिमेंट्स देखने को मिल जाते हैं, रेयर अर्थ एलिमेंट्स बोल रहा हूँ, रेयर अर्थ मिनरल्स देखने को मिल जाते हैं। तो चाइना से यहाँ पर काफ़ी सारी कंट्रीज़ इंपोर्ट करती हैं। इनफैक्ट आप देखोगे साल 2018-19 के अंदर 92% के आसपास जो ये रेयर अर्थ मेटल है ये हमने इंपोर्ट किया था। जब हम लोग बात करते हैं वैल्यू की, वैल्यू के मामले में हमने 92% तक का रेयर अर्थ मेटल इंपोर्ट किया। और अगर आप देखोगे क्वांटिटी के मामले में तो 97% के आसपास रेयर अर्थ मेटल हमने यहाँ पर 2018-19 में चाइना से ही इंपोर्ट किया था। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि चाइना के ऊपर कितनी बड़ी डिपेंडेंसी है, मतलब 90 टू 97% तक डिपेंडेंसी देखने को मिल रही है। इतना सारा रेयर अर्थ मेटल मिनरल्स हम यहाँ पर चाइना से परचेज कर रहे हैं।
जिसको देखते हुए सी आई आई ने यहाँ पर अपना एक कंसर्न दिखाया, सरकार के ऊपर जोर दिया, आप खुद का मिशन लेकर आओ। सी आई आई ने यहाँ पर सजेशन दिया कि भारत अगर खुद का मिशन लेकर आएगा, इंडिया रेयर अर्थ मिशन करके आप एक मिशन को सेटअप कर लो यार। जैसे आपने सेमीकंडक्टर मिशन के मामले में ढेर सारा काम करना स्टार्ट कर दिया है, सेमीकंडक्टर चिप्स को आप इंडिया में बनाना शुरू कर रहे हो, डीप ओशन मिशन को लेकर काम कर रहे हो, वैसे रेयर अर्थ मिशन को लेकर काम करो, है ना। इसके ऊपर भी यहाँ पर जो अलग अलग कंट्रीज़ के ऊपर डिपेंडेंसी है उसको यहाँ पर ख़त्म कर दो। तो आखिरकार हम इतनी देर से बात कर रहे हैं रेयर अर्थ मेटल्स के बारे में, ये रेयर अर्थ मेटल्स होते क्या हैं? देखो रेयर अर्थ मेटल्स की बात करते हैं तो आपने पीरियोडिक टेबल के बारे में तो सुना होगा, काफ़ी लोगों ने पढ़ा होगा, वैसे सभी लोगों ने पढ़ा होगा, स्कूल में हम लोग पीरियोडिक टेबल के बारे में पढ़ते पढ़ते हैं। तो पीरियोडिक टेबल के अंदर ढेर सारे आपको एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं, उसमें यहाँ पर सत्रह मेटेलिक एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं। सत्रह मेटेलिक एलिमेंट्स, जो ये सत्रह मेटेलिक एलिमेंट्स हैं इन्हीं को हम लोग रेयर अर्थ मेटल्स की कैटेगरी में रखते हैं, जिसमें से यहाँ पर पंद्रह तो लेंथेनाइड्स हैं पीरियोडिक टेबल के अंदर। फिर उसके बाद में लेंथेनाइड्स में आप लोग यहाँ पर देखोगे दो चीज़ें और मिला दोगे, स्कैंडियम और येत्रियम, तो पंद्रह ये हो गए लेंथेनाइड्स और दो हो गए यहाँ पर स्कैंडियम येत्रियम, यानी सत्रह हो गए टोटल। लेंथेनाइड्स का मतलब ये नहीं है कि पंद्रह के पंद्रह लेंथेनाइड्स हैं, लेंथेनाइड्स का मतलब इनके नाम अलग अलग हैं, जैसे सेरियम हो गया, उसके बाद में डिस्प्रोजियम, एरबियम, यूरोपियम, देन उसके बाद में gadolinium, holmium, samarium, promethium, praseodymium, neodymium, lutetium, फिर उसके बाद में लेंथेनम, तो स्कैंडियम, टर्बियम, थ्यूलियम, ये सब यहाँ पर क्या है, ये सब रेयर अर्थ मेटल्स आपको देखने को मिलेंगे। तो ये सब पीरियोडिक टेबल के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो आपसे सवाल बन जाए तो आप लोग यहाँ पर प्लीज़ इस चीज़ को याद रखना कि लेंथेनाइड्स क्या होते हैं, और लेंथेनाइड्स में आप स्कैंडियम और येत्रियम मिला दोगे तो इससे यहाँ पर क्या होगा, ये टोटल के टोटल सत्रह जो हैं आपके रेयर अर्थ मेटल्स बन जाएंगे। तो ये सत्रह रेयर अर्थ मेटल्स होते हैं जिनका इस्तेमाल अलग अलग जगह में किया जाता है। जो हमारी मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ होती हैं, electronics, computer, network, communication, health care, defence industry, clean energy technology, इन सभी इंडस्ट्रीज़ के अंदर इन टेक इन एलिमेंट्स का, इन मेटल्स का यहाँ पर इस्तेमाल हो रहा है, आप ऐसा कह सकते हो, ठीक है ना। तो अगर हम लोग बात करें इन रेयर अर्थ एलिमेंट्स की, तो इनका इस्तेमाल लगातार बढ़ता जा रहा है और आने वाले समय पर टेक्नोलॉजी और बढ़ने वाली है, तो डेफिनेटली इनका जो यूज़ है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा और जितना यूज़ बढ़ेगा वो इंडिया के लिए चिंता वाली बात होगी, क्योंकि हम लोग प्रोडक्शन नहीं करते, हम लोग यहाँ पर चाइना के ऊपर डिपेंडेंट काफ़ी ज़्यादा हैं। क्योंकि यहाँ पर चाइना ने क्या कर रखा है, इन रेयर अर्थ मेटल्स का पूरी तरह से मार्केट को मोनोपोलाइज कर रखा है, यानी सारा मार्केट खुद के हाथ में ही यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि चाइना ने ये चीज़ें पिछले कुछ समय पर ही यहाँ पर गेन करी हैं। पिछले कुछ समय पर आप देखोगे एक डोमिनेशन गेन कर लिया है। डोमिनेशन क्या गेन कर लिया है दुनिया भर में, मतलब जितनी भी रेयर अर्थ एलिमेंट्स की ज़रूरत है उसको, उसकी जो भरपाई या फिर उसको जो पूरा कर रहा है वो चाइना कर रहा है। नब्बे प्रतिशत तक यहाँ पर चाइना यहाँ पर उसको पूरा करता हुआ नजर आ रहा है। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि मैं आपको बताऊं कि ना केवल इंडिया, एक समय पर और भी बहुत सारी कंट्रीज़ जो हैं वो चाइना के ऊपर डिपेंडेंट हुआ करती थी। हालांकि उन कंट्रीज़ ने अपने यहाँ पर इस इनिशिएटिव को स्टार्ट किया, रेयर अर्थ एलिमेंट्स को काम लेकर काम किया, तो वो सब यहाँ पर उन्होंने चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी को कम कर दिया।
वही चीज़ यहाँ पर इंडिया को भी करनी चाहिए, वो यहाँ पर राइटर की राइटर कहने की कोशिश कर रहे हैं। तो आज के समय पर अगर हम लोग बात करें तो आप देखोगे कि जो दुनिया भर की डिपेंडेंसी थी, दुनिया भर की कंट्रीज़ ना नब्बे परसेंट तक यहाँ पर चाइना से जो रेयर अर्थ एलिमेंट्स उसको परचेज़ क्या करती थी, लेकिन आज के समय पर वो डिपेंडेंसी नब्बे परसेंट से साठ परसेंट हो गई है, कम हो गई है। क्यों? क्योंकि आज के समय पर इस फील्ड में कुछ और कंट्रीज़ आ गई हैं, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान, यूएस जैसी कंट्रीज़ भी आ चुकी हैं। इंडिया के अंदर भी आपको कुछ रिजर्व्स देखने को मिलेंगे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूएस में भी ढेर सारे रिजर्व्स बन चुके हैं जो कि अब रेयर अर्थ एलिमेंट्स जो है ना, रेयर अर्थ जो एलिमेंट्स हैं, इनको यहाँ पर बना रहे हैं, इनको एक्सपोर्ट कर रहे हैं। आप देखोगे साल 2010 से जब आप लोग देखोगे, जब चाइना है, चाइना ने क्या किया था, अपने एक्सपोर्ट को यहाँ पर रोक दिया था। इन्होंने बोला कि हम यहाँ पर अपना एक्सपोर्ट नहीं करने वाले, और एक्सपोर्ट रोकने की वजह से दुनिया भर की कुछ कंट्रीज़ थी, यूएस था, ऑस्ट्रेलिया था, इन कंट्रीज़ ने अपने यहाँ पर खुद एक नया नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया और रेयर अर्थ एलिमेंट्स के मामले में यहाँ पर खुद ग्रो करना स्टार्ट किया। तो चाइना का जो एक समय पर एक डोमिनेंस हुआ करता था इस पर्टिकुलर सेक्टर में, वो इतना अब नहीं रह गया है। तो इसमें इंडिया को भी कुछ और अलग से काम कर कर जो बचा कुछ डोमिनेंस है वो भी यहाँ पर ख़त्म करना होगा। तो इंडिया की करंट पॉलिसी क्या है, यानी कि भारत की आज के समय पर क्या क्या नीतियाँ हैं रेयर अर्थ को लेकर। तो देखो, हम लोग यहाँ पर ज़्यादा एक्सप्लोरेशन करते नहीं हैं और जितना भी रेयर अर्थ अर्थ यहाँ पर निकाला जाता है, बनाया जाता है, वो सब यहाँ पर काम करा जा रहा है ब्यूरो ऑफ माइंस के थ्रू और डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के थ्रू। ये बॉडीज़ यहाँ पर मिलकर काम कर रही हैं, ठीक है ना। ये बात आप लोग यहाँ पर ध्यान में रख सकते हो। बाकी अगर हम लोग बात करें तो अभी हम क्या कर रहे हैं, जो हमारी बॉडी है वो बेसिकली कुछ अर्थ ऑक्साइड्स वगैरह को प्रोड्यूस कर रही है, कुछ रेयर अर्थ ऑक्साइड्स है जिनको प्रोड्यूस कर रही है और उनको यहाँ पर एक्सपोर्ट वगैरह कर रही है, उनको बेच रही है। तो थोड़ा बहुत यहाँ पर काम किया जा रहा है, उस काम को हमें बढ़ाना होगा, हमारा मेजर फोकस और ज़्यादा बढ़ाना होगा हमें रेयर अर्थ एलिमेंट्स के ऊपर। और इनका प्रोडक्शन करने के बाद में आप कह सकते हो इनको बेचना या अपना जो कंजम्पशन है उसकी रिक्वायरमेंट पूरी करना, इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, काम कर कर चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी को रोक सकते हैं। हालांकि ढेर सारे कदम अभी इसको लेकर उठाए गए हैं। कौन कौन से कदम उठाए गए हैं, तो पहला मैं आपको एक इंपॉर्टेंट कदम बताता हूँ। आपको पता होगा जो हमारे पास में मिनिस्ट्री ऑफ माइंस है, इन्होंने क्या किया कि जो हमारे मिनरल्स होते हैं ना, माइंस और मिनरल्स करके जो खदान होती है, मिनरल्स होते हैं, इनको लेकर हमारे पास में एक एक्ट है। कौन सा एक्ट है? Mines and minerals development and regulation act 1957। तो इस एक्ट के अंदर रिसेंटली यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने संशोधन किया था, कुछ चेंजेस करे थे और चेंजेस करने के बाद में यहाँ पर एक नया अमेंडमेंट एक्ट लेकर आया गया जिसका नाम था mines and minerals development and regulation amendment act 2021। तो ये पिछले साल एक्ट लेकर आया गया था ताकि क्या कर सकें, हम अपने देश में मिनरल के प्रोडक्शन को बढ़ा सकें, मिनरल का प्रोडक्शन बढ़ाया जा सके और हम लोग क्या कर सकें, इस बिज़नेस में ग्रो कर सकें और ये बिज़नेस हमारी जीडीपी के अंदर, हमारी इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर सके।
ठीक है ना। फिर उसके बाद में राइटर बोलते हैं कि अब हमें करना क्या चाहिए, क्या क्या वे फॉरवर्ड इसका होना चाहिए। देखो भारत को यहाँ पर कुछ लेसन्स लिखने होंगे कुछ एडवांस इकोनॉमी से। मैंने आपको बताया यूएस, ऑस्ट्रेलिया जैसी कंट्रीज़ जो हैं इन्होंने चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी को कम कर दिया, तो भारत को यहाँ पर इन कंट्रीज से कुछ लेसन्स लेने होंगे और कैसे कैसे यहाँ पर इन्होंने किया है उन चीज़ों को सीखना होगा, उसको यहाँ पर इम्प्लीमेंट करके हम आगे बढ़ सकते हैं। दूसरा यहाँ पर सुझाव राइटर ने दिया है कि देखो भारत को ज़रूरत है एक नया डिपार्टमेंट क्रिएट करने की। नया डिपार्टमेंट किस चीज़ को लेकर होना चाहिए, वो रेयर अर्थ को लेकर होना चाहिए। ये जो डिपार्टमेंट है ये क्या करेगा, ये एक रेगुलेटर का काम करेगा, है ना। यहाँ पे हमारे इस पूरे के पूरे जो रेयर अर्थ वाला सेक्टर होगा इसको रेगुलेट करने का काम करेगा। तो यहाँ पे एक अलग से ऐसा डिपार्टमेंट होना चाहिए जो कि हमारे रेयर अर्थ वाले सेक्टर के ऊपर अच्छे से ध्यान दे सके, ठीक है ना, क्योंकि इसको आगे बढ़ाने की ज़रूरत थोड़ी सी बढ़ जाती है। ये बात क्लियर हो गई। अब हम लोग बात करते हैं, क्या कोई सवाल पूछा गया है? हाँ, सवाल पूछा गया है। आप देखोगे UPSC ने साल 2012 में यहाँ पर एक प्रश्न पूछा था। प्रश्न क्या है? Recently there has been concern over the short supply of a group of elements called rare earth metals. तो रेयर अर्थ मेटल्स का रिसेंटली यहाँ पर सप्लाई जो है इसके अंदर शॉर्टेज देखने को मिला, ऐसा क्यों? तीन यहाँ पर कारण दिए गए हैं, बताना है कि तीनों में से कौन सा कारण सही है। पहला बोलता है स्टेटमेंट, क्योंकि चाइना, जो चाइना सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है इन एलिमेंट्स का, इन्होंने कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए, चाइना ने एक्सपोर्ट करना बंद कर दिया था, एक्सपोर्ट के ऊपर कुछ रोक टोक लगा दी थी, इस वजह से यहाँ पर सप्लाई का शॉर्टेज कम, सप्लाई का शॉर्टेज देखने को मिला इस रेयर अर्थ एलिमेंट्स को लेकर। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि चाइना के अलावा ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और चिली, ठीक है ना, यानी कि चाइना, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, चिली, ये जो चार कंट्रीज़ के नाम बता रहा हूँ, इनके अलावा ये जो एलिमेंट्स है वो किसी और दूसरे देश में नहीं पाए जाते, इस वजह से यहाँ पर सप्लाई का शॉर्टेज हो गया। तीसरा स्टेटमेंट ये बोलता है कि जो रेयर अर्थ मेटल्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स बनाने के लिए और इसकी डिमांड बढ़ गई है, इस वजह से सप्लाई का शॉर्टेज हो गया है। तो क्या आपको आंसर क्या लग रहा है? तो आप कहोगे पहला सही है, क्योंकि अभी आपने बताया था कि चाइना जो कि सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है, इन्होंने अपने एक्सपोर्ट के ऊपर रोक लगा दी थी, जिसके बाद ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और बाकी कंट्रीज़ ने यहाँ पर ग्रो करना स्टार्ट किया इस पर्टिकुलर सेक्टर में। लेकिन दूसरा स्टेटमेंट गलत लग रहा है, क्यों? क्या चाइना, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, चिली के अलावा ये एलिमेंट्स किसी और देश देश में पाए नहीं जाते हैं? ऐसा तो कुछ भी नहीं है। अभी हमने जापान के बारे में पढ़ा था, याद है, इंडिया के अंदर काफ़ी सारे रिजर्व्स हैं, तो ये स्टेटमेंट हो जाता है गलत। पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा स्टेटमेंट गलत है। तीसरे स्टेटमेंट की बात करें तो ये जो रेयर अर्थ मेटल्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका इस्तेमाल किया जाता है इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स के अंदर बिल्कुल, उसके साथ साथ और भी ढेर सारे आइटम्स हैं, मैंने आपको बताया communication, defence sector, clean industry, इन सभी इंडस्ट्रीज़ के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। तो ये तीसरा स्टेटमेंट भी सही है, तो इसका आंसर वन एंड थ्री होना चाहिए। देखते हैं ज़रा, तो इसके अंदर ऑप्शन है, हाँ बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट उत्तर होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। आई होप आपको यहाँ पर एक अच्छे से क्लैरिटी मिल चुकी है। तो ये हमारा पर्टिकुलर Editorial बहुत इंपॉर्टेंट था, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको PDF के अंदर दे दी है। देखो PDF को जब आप लोग डाउनलोड करोगे ना तो इसके साथ एक छोटा सा काम ये करना कि एक ऐप को डाउनलोड कर लेना जिसका नाम है एडोब एक्रोबेट। इस ऐप में आप इस PDF को ओपन करना, जैसे आप PDF को ओपन करोगे ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको दिखने लगेंगे। ऐसे करके येलो कलर के छोटे छोटे सिंबल्स आपको नजर आएंगे। कैसे वाले? इस प्रकार से सिंबल्स आपको देखने को मिलेंगे। इन सिंबल्स का आप लोग यहाँ पर इसको ओपन कर कर इसमें से सारी इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हो और इनको एडिट वगैरह भी कर सकते हो। चलो आगे आते हैं। नाउ बात आती है अगले Editorial की। जो अगला Editorial है वह वो भी हमारा The Hindu का ही है। यहाँ पे बात की गई है लॉस एंड डैमेज अकाउंट के बारे में। देखो कुछ लोग बोलते हैं कि सर आपके कुछ आर्टिकल्स होते हैं जो कि मैच नहीं करते हमारे Newspaper से, आप कौन सा एडिशन यूज़ करते हो? देखो यार कभी चेन्नई एडिशन आ जाता है, कभी दिल्ली एडिशन आ जाता है, है ना। जो अवेलेबल होता है उस एडिशन का यूज़ कर लिया जाता है, मतलब आर्टिकल सेम ही होते हैं। तो कहोगे हमारे Newspaper में क्यों नहीं मिलते? क्योंकि कुछ आर्टिकल वेबसाइट पर अपलोड होते हैं। वेबसाइट पर आपने अगर वेबसाइट का सब्सक्रिप्शन ले रखा होगा तो आप वेबसाइट को ओपन करोगे तो वेबसाइट पर कुछ हटकर आर्टिकल्स भी होते हैं, ओपिनियन बेस्ड एडिटोरियल्स आपको कुछ अलग अलग भी देखने को मिलते हैं जो कि बहुत अच्छे होते हैं। तो मैं वेबसाइट से भी आर्टिकल उठा लेता हूँ। ऑब्वियस सी बात है, जहाँ काम की चीज़ मिले वहाँ पर यूज़ करो उसको। अगर वहाँ से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लिंक हो रहा है, कुछ चीज़ें मिल रही हैं एग्जामिनेशन के अंदर जो यूज़ हो सकती हैं, तो उसका इस्तेमाल करो, है ना। तो वेबसाइट से भी कुछ आर्टिकल उठा लेता हूँ, दैट इज़ वाई यहाँ पर आपके Newspaper से मैच नहीं होता होगा, लेकिन कोई बात नहीं, आपको PDF में तो मिल जाता है ना, तो आप यहाँ से यूज़ कर लिया करो। चलो बात करते हैं लॉस एंड डैमेज अकाउंट के बारे में। यहाँ पर क्या बोलते हैं writer, loss and damage account में क्या क्या कमियाँ हैं वो सारी बातें यहाँ पर बताई जा रही हैं। तो क्या है ये पूरा मामला समझते हैं। तो हुआ क्या यहाँ पे, देखो हाल ही में कोप 27 की मीटिंग होती है। कोप 27 का जो समिट होता है, ये समिट कहाँ पे होता है? ये समिट होता है इजिप्ट के अंदर। इजिप्ट के अंदर वो जगह का नाम क्या है, फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में बताना यार, मैंने आपको कई बार बता रखा है। तो कोप 27 का जो समिट हुआ था इसका मतलब क्या है? देखो इसका मतलब है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़। ये जो समिट होता है ये हर साल हम लोग को देखने को मिलता है। जो 26 वाला समिट है वो पिछले साल नवंबर में हुआ था, ये 27 वाला अभी नवंबर में हुआ है। इन समिट का मेजर फोकस ये है कि दुनिया भर की कंट्रीज़ को साथ में लेकर आओ और क्लाइमेट चेंज के ऊपर चर्चा करो। क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है, पोल्यूशन बढ़ रहा है, लगातार गर्मी बढ़ रही है, ग्लोबल वार्मिंग देखने को मिल रहा है, इससे बहुत कुछ नुकसान देखने को मिल रहा है। तो हम कैसे अपने एनवायरनमेंट को बचा सकते हैं, क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल कर सकते हैं, उसको लेकर ये सारी की सारी जो कंट्रीज़ हैं वो यहाँ पर इस समिट के दौरान डिस्कशन करती हैं, ठीक है ना। तो कोप 27 में भी ढेर सारी कंट्रीज़ आई थी, भारत भी गया था। इन सब ने मिलकर यहाँ पर इन क्लाइमेट चेंज जैसे वाले टॉपिक के ऊपर चर्चा करी थी। तो ये जो समिट था, इसी समिट के दौरान यहाँ पर होता यह है कि जो यूनाइटेड नेशन है इन्होंने यहाँ पर अग्री किया और बोला कि हम क्या करेंगे, एक लॉस एंड डैमेज फंड को बनाएंगे। लॉस एंड डैमेज फंड एक ऐसा फंड होगा जो कि क्या करेगा, मोस्ट वल्नरेबल कंट्रीज़ को कंपनसेट करेगा। अब यहाँ पर इस चीज़ को कनेक्ट करना होगा थोड़ा बैकग्राउंड से।
हुआ क्या है कि देखो क्लाइमेट चेंज की वजह से, क्लाइमेट चेंज कैसे हो रहा है, गर्मी लगातार बढ़ रही है, क्यों? क्योंकि लगातार पोल्यूशन हो रहा है। तो गर्मी क्या आज से ही बढ़ रही है क्या? अरे कई टाइम पहले से बढ़ रही है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या आज के समय पर जो कंट्रीज़ पोल्यूशन कर रही हैं वही हैं? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इससे पहले भी आपको पता होगा जो रिचर कंट्रीज़ हैं आज के समय पर, जो डेवलप्ड कंट्रीज़ आपको देखने को मिलती हैं, जैसे यूएसए हो गया, यूरोपियन यूनियन, और भी ढेर सारी कंट्रीज़ देखने को मिलती हैं, इन्होंने अपने ज़माने में बहुत पोल्यूशन किया और पोल्यूशन करने के बाद ये डेवलप्ड कंट्री बन पाई हैं, क्योंकि इनकी इंडस्ट्रीज़ चली, इस प्रकार से विकास हुआ, उसके बाद यहाँ पर ये डेवलप्ड कंट्री बन पाई, है ना। तो यहाँ पर खूब पोल्यूशन उन्होंने दबा के किया। अब हो क्या रहा है कि आज के समय पर इस पोल्यूशन का स्तर बढ़ चुका है, क्योंकि डेवलप्ड कंट्री के साथ साथ आज के समय पर डेवलपिंग कंट्री भी खूब पोल्यूशन कर रही हैं, क्योंकि वहाँ पर भी इकोनॉमी को ग्रो किया जा रहा है, लगातार इंडस्ट्रीज़ चल रही हैं, वो भी अपने आप को डेवलप्ड कंट्री बनाना चाहती हैं, ऑब्वियस सी बात है, तो वहाँ पोल्यूशन वहाँ पर भी हो रहा है। तो इसका स्तर आज बढ़ चुका है, खूब ज़्यादा हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, गर्मी लगातार बढ़ रही है। लेकिन पता है इसका असर किसके ऊपर देखने को मिल रहा है? इसका असर देखने को मिल रहा है कुछ ऐसी कंट्रीज़ के ऊपर जो कि पोल्यूशन नहीं कर रही हैं, लेकिन उनको भुगतान भरना पड़ रहा है। जैसे मान लो कोई आइलैंड कंट्री हो गई, है ना, कोई आइलैंड देश हो गया, यानी कि समुद्र के बीचों बीच में कोई देश स्थित है, तो कहोगे उसको क्या नुकसान पहुंच गया। अब ये बताओ, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, पोल्यूशन हो रहा है, गर्मी बढ़ रही है, हमारे ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, पहाड़ पिघल रहे हैं, बर्फ़ पिघल रही है, वो सब पानी के अंदर बह रही है, इससे समुद्र का लेवल बढ़ रहा है, तो आइलैंड वो जो कंट्री वो वो भी तो डूबती हुई नज़र आ रही है, है ना। तो इस प्रकार से वल्नरेबल कंट्रीज़ को नुकसान पहुंच रहा है। जो गरीब देश है उनको बहुत नुकसान हो रहा है, वो लोग यहाँ पर इसको अफोर्ड भी नहीं कर पा रहे इस पूरे पर्टिकुलर सिचुएशन को। तो वही बात यहाँ पे बताई जा रही है कि जो वल्नरेबल कंट्रीज़ है ना, जो कि ढेर सारी प्रॉब्लम्स को फेस कर रही हैं, उनको कंपनसेट करना चाहिए, उनको कुछ पैसा दो भाई, ताकि वो अपनी प्रॉब्लम से लड़ सकें, है ना। तो जितना भी लॉस हुआ है उनको क्लाइमेट डिजास्टर की वजह से जो भी लॉस हुआ है, कहीं पर बाढ़ आ गई, कहीं पर डूब गया वो पूरी तरह से जो आइलैंड है, तो उनको जो भी लॉस हुआ है उसकी भरपाई तो करो। उसकी भरपाई कहाँ से की जाएगी? उसकी भरपाई की जाएगी loss and climate sorry loss and damage fund से। तो ये जो लॉस एंड डैमेज फंड को बनाने का यहाँ पर बेसिकली देखो अग्रीमेंट है, अग्रीमेंट कर रहा हूँ, इसको अप्रूवल जो है वो यूनाइटेड नेशन ने दिया। तो यूनाइटेड नेशन ने बोला कि हाँ बिल्कुल हम लॉस एंड डैमेज फंड को बनाएंगे। तो लॉस एंड डैमेज फंड क्या है मैंने आपको बता दिया, इसका मतलब मैंने आपको यहाँ पर देखो लिखित में दिया है, वैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले समझा दिया कि लॉस एंड डैमेज फंड का मकसद है क्लाइमेट चेंज का जो भी इम्पैक्ट है इसको यहाँ पर कम करना, जो कंट्रीज़ हैं जिनके ऊपर बुरा असर पड़ रहा है क्लाइमेट चेंज का उनकी हेल्प करना, ये एक इसका मेजर फोकस है, ठीक है ना। ये क्या करता है, उनको कंपनसेशन देने का काम करता है loss and climate sorry loss and damage fund. अब बात यहाँ पर ये आती है कि ये जो लॉस एंड डैमेज फंड है, ये एक जो कॉन्सेप्ट है, ये क्या एकदम नया कॉन्सेप्ट है क्या? क्या अब की बार वाले समिट के अंदर लेकर आया गया था क्या? ऐसा नहीं है, ये कॉन्सेप्ट बहुत पुराना है। आप देखोगे United Nation Framework Convention on Climate Change ये बना था नाइनटीन नाइन्टीज़ में, तब से ही यहाँ पर ये जो लॉस एंड डैमेज फंड है इसको बनाया गया है। लॉस एंड डैमेज फंड तब से यहाँ पर इसको लेकर एक डिबेट छिड़ी हुई थी और इस डिबेट के बेसिस पर यहाँ पर आप देखोगे जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ जहाँ पर इतना विकास है नहीं, उन्होंने बहुत समय से मांग ये भी की थी कि हाँ बिल्कुल यहाँ पर क्या होना चाहिए, एक लॉस एंड डिस्ट्रक्शन फंड, यानी कि इस प्रकार से लॉस एंड डैमेज फंड होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखोगे क्लाइमेट चेंज की वजह से बहुत सारी वल्नरेबल कंट्रीज़ को बहुत कुछ फेस करना पड़ा है, तो उन कंट्रीज़ को यहाँ पर ये फंड मिलना चाहिए। उसके लिए यहाँ पर ये जो कॉन्सेप्ट है वो धीरे धीरे इवॉल्व हुआ। ये कॉन्सेप्ट अपने आप में ही बहुत पुराना है, मैंने आपको बताया ना नाइनटीन नाइन्टीज़ में यहाँ पर इस कॉन्सेप्ट को लेकर एक डिबेट चल रही थी। फिर उसके बाद में बहुत सारी कंट्रीज़ ने इसके अंदर इंटरेस्ट लेना स्टार्ट किया, दिलचस्पी लेना स्टार्ट किया, जैसे कनाडा हुआ, डेनमार्क हुआ, जर्मनी, न्यूजीलैंड, स्कॉटलैंड हुआ, बेल्जियम हुआ। इन सब कंट्रीज़ ने यहाँ पर इसके अंदर इंटरेस्ट लेना स्टार्ट किया कि हाँ बिल्कुल एक अच्छी चीज़ ये नज़र आ रही है। लेकिन अब राइटर बोलते हैं कि सर इसके अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, इस फंड के अंदर क्या क्या दिक्कतें देखने को मिल जाती हैं। तो आप देखोगे इस फंड के अंदर ढेर सारी प्रॉब्लम्स आपको नज़र आएंगी। पहले राइटर बोलते हैं कि सर ऐसी तो हर बार की कहानी है, क्लाइमेट चेंज के लिए फ़ंड लेकर आ रहे हैं, फ़ंड देंगी या जो अमीर देश हैं वो गरीब देशों को पैसा प्रोवाइड करवाएंगी, अगर उन गरीब देशों को कोई नुकसान हुआ है क्लाइमेट चेंज की वजह से तो वो पैसा दिया जाएगा उनको। ऐसी बातें कई बार करी गई हैं, लेकिन वो बातें बातें ही रह गई, उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया, है ना। तो मतलब आपने फंड को क्रिएट कर लिया और बस खाली एक कमिटमेंट हो गया कि हाँ बस फंड को बनाया जा रहा है और फिर उसका डिस्कशन के ऊपर छोड़ दिया, बाकी काम ख़त्म। आप इसके ऊपर कुछ करोगे नहीं करोगे कुछ नहीं पता। फिर उसके बाद में बताया गया कि देखो कुछ कंट्रीज़ आपको देखने को मिलती हैं जो कि यहाँ पर फंड को डोनेट कर भी रही हैं, लेकिन वो डोनेशन इतने बड़े लेवल पर नहीं हो पा रहा है। और अभी यहाँ पर क्या है कि एक नॉमिनल कमिटमेंट लिया जा रहा है, एक आप कह सकते हो कि एक प्रॉमिस यहाँ पर किया जा रहा है कि जो कुछ कंट्रीज़ हैं ना वो डोनेट करेंगी कुछ फंड को। एस्टिमेटेड जो है वो लगभग 500 बिलियन डॉलर तक का फंड इकट्ठा किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर अखर इकट्ठा हो जाता है तो वो बात अलग है, बट ऐसी कई सारे वादे पहले भी हुए हैं। पहले भी इन अमीर कंट्रीज़ ने बोला था कि हम 100 बिलियन डॉलर ईच ईयर के हिसाब से यहाँ पर जो पैसा है वो गरीब कंट्रीज़ को प्रोवाइड करवाएंगे या डेवलपिंग कंट्रीज़ को प्रोवाइड करवाएंगे ताकि वो क्लाइमेट चेंज से लड़ सकें, लेकिन वो फंड अभी तक दिया नहीं गया। तो एक कंसर्न वाली बात है कि आप फंड बना रहे हो, सही है, बातचीत चल रही है, सिर्फ वो बातचीत बातचीत में ही रह गई, उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। ये बात यहाँ पर बोली जा रही है, ठीक है ना। फिर उसके बाद में देखो जो अमीर कंट्रीज़ हैं वो तो यहाँ पर खूब दबा के पोल्यूशन कर रही हैं, लेकिन उसके बाद यहाँ पर ये सबसे बड़े एमिटर हैं और आज के समय पर ये फिर उसके बाद डेवलपिंग कंट्री के ऊपर जोर डाल रहे हैं कि ये पोल्यूशन बंद कर दें। ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि देखो जो ये यूएस और बाकी सारी कंट्रीज़ हैं इन्होंने भी अपने ज़माने में खूब पोल्यूशन करने के बाद में वो डेवलप्ड कंट्री बनी है। तो डेवलपिंग कंट्री भी आज के समय पर पोल्यूशन कर रही है ताकि वो डेवलप्ड कंट्री बन पाए। तो एकदम से यहाँ पर वो इसको बंद नहीं कर सकते ना, एकदम से पोल्यूशन को कंट्रोल नहीं कर सकते, और कर भी सकते हैं तो उनको बहुत सारा फंडिंग चाहिए होगा। तो वो फंडिंग यहाँ पर लॉस एंड डैमेज के माध्यम से प्रोवाइड करवाई जाएगी। लेकिन लॉस एंड डैमेज यहाँ पर एक सही जगह पर, मतलब चलो कॉन्सेप्ट सही है लेकिन ये अगर इम्प्लीमेंट हो जाए तो।
प्लस यहाँ पे बोला गया कि लॉस एंड डैमेज के अंदर क्लाइमेट चेंज से कितना नुकसान हुआ है, कितने कितनी भरपाई की जाएगी, कितना कितना पैसा किसको मिलेगा, इसको लेकर भी यहाँ पर कोई भी काउंटिंग है ही नहीं। ये भी कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, ये बहुत मुश्किल होगा इसको क्वांटिफाई करना, कैलकुलेट करना, ठीक है ना। तो ये बात ध्यान रखना। तो आपने यहाँ पे लॉस एंड डैमेज फंड को समझा, क्या इसके यहाँ पर सोल्यूशन है वो यहाँ पर समझा, क्या प्रॉब्लम्स है वो समझा। बाकी आप देखोगे तो UPSC ने साल 2021 में सॉरी मेंस के अंदर एक सवाल पूछा था। क्यों? क्योंकि साल 2021 में मैंने आपको बताया कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 वाली मीटिंग हुई थी, तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि उसके बेसिस पर यहाँ पर आपसे सवाल पूछ लिया गया था कि सॉरी जो सवाल ये था कि दो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 के मीटिंग में भारत के क्या क्या कमिटमेंट्स देखने को मिले थे। तो इस प्रकार से यहाँ पर ढेर सारे सवाल बन जाते हैं। मेंस में सवाल था कि क्या क्या कमिटमेंट्स भारत ने किए थे, तो यहाँ पर आ, आपको ध्यान में रखना है कि अभी लॉस एंड डैमेज फंड को लेकर बातचीत की जा रही है, तो इसको लेकर सवाल बन सकता है। तो ये था हमारा पर्टिकुलर Editorial. आई होप आपको यहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। अच्छा, एक चीज़ और रुको, आज कुछ वोकैब्स लेकर आए, वोकैब्स डिस्कस करेंगे, उसके बाद अपने थंबनेल वाले आर्टिकल को भी कवर करेंगे। तो वोकैब में सबसे पहला वोकैब आता है रशिंग। रशिंग मतलब होता है जल्दबाजी। देन आता है दूसरा into a tizzy. Into a tizzy मतलब यहाँ पर फीलिंग वेरी नर्वस या फिर घबराहट या परेशानी कह सकते हो। देन आता है रेमिशन। रेमिशन मतलब होता है पेनल्टी। देन आता है यहाँ पर एसासिनेशन। एसासिनेशन का मतलब होता है हत्या। फिर आता है बर्निश। बर्निश का मतलब टू मेक इम्प्रूव और मोर इम्प्रेसिव, इम्प्रूव करना और ज़्यादा इम्प्रेसिव बनाना, आप ऐसा कह सकते हो, ठीक है ना। तो ये आज के हमारे कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे। और एक सेकंड रुको, एक छोटा सा आर्टिकल और लेकर आया हुआ हूँ, वहाँ पर मैं उसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको देता हूँ। यहाँ पर आप लोग देखोगे, आपने थंबनेल में देखा होगा नंबी नारायण जी का फ़ोटो, है ना, कि इसरो जो है वो आज के समय पर नासा से आगे होता, लेकिन यहाँ पर कुछ इस प्रकार से नासा के थ्रू हरकत दिखाई गई, यानी अमेरिका के थ्रू हरकत दिखाई गई, जिसकी वजह से इसरो यहाँ पर आप कह सकते हो कि आगे नहीं ग्रो कर पाया, मतलब थोड़ा लेट से ग्रो करे, थोड़ा हम पीछे रह गए। तो एक केस हुआ था इसरो का जासूसी कांड। वो जासूसी कांड क्या था पहले उसको समझाता हूँ, फिर आपको यहाँ पर इस आर्टिकल पर लेकर आऊँगा। देखो, ये समय था 1994 का, और 1994 से भी पहले की बात है, ये समय की बात है 1991 की। 1991 में हमारे इसरो ने एक टारगेट रखा। टारगेट यहाँ पर यह था कि हम लोग क्या करेंगे, 1999 तक यानी 1999 तक एक टेक्नोलॉजी को डेवलप कर लेंगे, जिसका नाम होगा क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी। देखो, रॉकेट को उड़ाने के लिए हमने रॉकेट बना लिया, लेकिन अब रॉकेट को उड़ाने के लिए एक ईंधन चाहिए, फ्यूल चाहिए, और उसके लिए यहाँ पर एक टेक्नोलॉजी चाहिए जिसको हम लोग बोलते हैं क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी। क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी क्या होती है, अगर सिंपल शब्दों में बोलूँ, ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें जो फ्यूल होता है, जो तेल होता है ना, उसको हम ठंडा करते हैं, यानी कि एक माइनस के टेम्परेचर पर रखेंगे तो आप कहोगे इतने टेम्परेचर में तो वो बर्फ़ बन जाएगा, ठीक बात है, लेकिन उसको हम बर्फ़ बनने नहीं देते।
ये यहाँ पर इसका एक कॉन्सेप्ट है, ठीक है ना। यानी कि आपने क्या किया कि पानी को ठंडा बहुत किया, उसको फ्रीजर में रख दिया, लेकिन आप उसको बर्फ़ नहीं बनने दे रहे हो, ऐसा तो पॉसिबल है नहीं। तो ऑब्वियस सी बात है वो पॉसिबल नहीं है, इसी वजह से यहाँ पर इस टेक्नोलॉजी को बनाना काफ़ी मुश्किल था। तो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी का यही काम है कि फ्यूल को ठंडा रखा जाए, फ्यूल को बहुत ठंडा कर दिया जाए, टेम्प माइनस टेम्परेचर पर लेकर आया जाए, लेकिन उसको बर्फ़ ना बनने दिया जाए। तो ये यहाँ पर क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी कहलाती है। इससे क्या होगा, इससे यहाँ पर जो फ्यूल है वो कम जगह घेरेगा, क्योंकि यहाँ पर रॉकेट जो जब आसमान में जा रहा है ना, अंतरिक्ष में जा रहा है, तो उसका एक एक जो वेट है ना, ज़रा ज़रा सा वेट भी मैटर करता है, ठीक है ना। तो अगर हम गैस का इस्तेमाल करते हैं या दूसरी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं तो उस पर बहुत जगह घेरता है, लेकिन इस प्रकार से क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी के माध्यम से अगर हम लोग बात करें तो फ्यूल ज़्यादा जगह घेरता नहीं है, ज़्यादा जगह नहीं लेता है वो। तो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी हम लोग को चाहिए थी, हमें अपना रॉकेट उड़ाना था, रॉकेट वगैरह सब कुछ तैयार था। तो वैसे तो 1999 का हमने टारगेट रखा था कि इतने टाइम तक हमारे पास में क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी आ जाएगी, 1991 में ही आ जानी थी, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं पाया। जो टेक्नोलॉजी हमें 1991 में मिल जाती वो टेक्नोलॉजी हमें कब मिली, साल 2014 में। तो आप इमेजिन कर सकते हो हम कितने साल पीछे चले गए। 1999 तक हमने तैयार करने का फोकस किया था, 14-15 साल और कई साल हम लोग पीछे चले गए, नहीं तो फिर आज हमारे और कई सारे इंपॉर्टेंट मिशंस हो चुके होते। तो आप कहोगे ऐसा हुआ क्या था? देखो, जो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी बनाई जा रही थी ना इसरो के थ्रू, जिस क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी को लेकर काम किया जा रहा था, उस पर्टिकुलर टीम को लीड कर रहे थे नम्बी नारायण जी, जो कि आपको पिक्चर में दिख रहे हैं। इनके ऊपर एक मूवी बनी है रिसेंटली, रॉकेटरी करके, आपने देखा भी होगा, नहीं देखा है तो ज़रूर देख लेना, इंपॉर्टेंट ऐसी मूवी को देखना चाहिए। तो यहाँ पे क्या होता है कि इन्होंने क्या किया, नम्बी नारायण जी ने बेसिकली यहाँ पर ये इस क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी वाले मामले को लीड कर रहे थे। उस समय पर पीवी नरसिम्हा राव जी की सरकार हुआ करती थी, तो हम लोग को ये टेक्नोलॉजी चाहिए थी। ये टेक्नोलॉजी इंडिया के पास नहीं थी, लेकिन अमेरिका के पास थी। अमेरिका के पास भी थी, फ्रांस के पास भी थी, और साथ ही साथ में यूएसएसआर यानी कि उस समय का जो रशिया था उसके पास में भी थी। तो हमने रशिया के साथ में बातचीत करी और रशिया से यहाँ पर इस टेक्नोलॉजी को परचेज़ करने के बारे में चर्चा हो गई थी। रशिया ने बोला ठीक है, हम आपको ये टेक्नोलॉजी 235 करोड़ रुपए में दे देंगे। रशिया ये टेक्नोलॉजी हमें 235 करोड़ में दे रहा था, अमेरिका इसको 900 करोड़ से ज़्यादा रुपए में दे रहा था, और फ्रांस जो है ये 600 करोड़ से ज़्यादा में दे रहा था। तो ऑब्वियस सी बात है, रशिया से 235 करोड़ में सस्ते में मिल रहा है तो हम इसको परचेज़ कर रहे थे। इससे यहाँ पर अमेरिका जल गया कि हमसे क्यों नहीं परचेज़ किया, क्यों परचेज़ करें, तुम इतना महंगा दे रहे हो। तो तो यहाँ पर अमेरिका ने बोला कि कहीं ना कहीं इसरो देखो टक्कर दे सकता है बिल्कुल नासा को। आप ये देख लो कि उस समय पर आप इस सिचुएशन से इमेजिन कर सकते हो कि वहाँ पर कंपटीशन बहुत ज़्यादा था, मतलब इसरो कंपटीशन में उतर चुका था उसी समय पर।
अमेरिका को यहाँ पर डर था कि इसरो आगे ना निकल जाए, नासा को बीट ना कर दे। तो इसको लेकर यहाँ पर यूएसए ने क्या किया, यूएसए ने यहाँ पर रशिया से मना कर दिया कि आप इस क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी को नहीं दोगे इंडिया को, है ना, इस प्रकार से मना कर दिया। और ये कुछ इश्यूज़ भी हुए जिसके बाद रशिया ने मना कर दिया, ठीक है हम यहाँ पे ये टेक्नोलॉजी नहीं देंगे। पीवी नरसिम्हा राव जी की सरकार थी, चलो उन्होंने यहाँ पर मेंशन किया चलो ठीक है आप टेक्नोलॉजी मत दो। हम लोगों ने बोला कि रशिया से बोला चलो आप टेक्नोलॉजी मत दो कोई बात नहीं, लेकिन आप एक काम करो, ये जो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी वाले इंजन है वो चार इंजन बना के हमें दे दो। आप इंजन बना के दे दोगे, हम इंजन खोलकर खुद चेक कर लेंगे कैसे वो बना है और खुद टेक्नोलॉजी बना लेंगे, आप इंजन तो बना के दे सकते हो। तो रशिया ने देखा कि हाँ ये काम कर सकते हैं, रशिया ने तैयार हो गया और उन्होंने बोला ठीक है हम आपको ये चार इंजन दे देंगे। लेकिन होता यहाँ पर यह है कि अमेरिका सोचता है भाई इन्होंने बीच का रास्ता निकाल लिया, अमेरिका की बेइज्जती हो गई। अमेरिका ने यहाँ पे क्या करा कि अमेरिका ने सोचा कि अगर यहाँ पर किसी भी मिशन को ख़राब करना है, किसी प्रोजेक्ट को ख़राब करना है, तो उसका जो टीम लीडर है ना उसकी बदनामी कर दी जाए। और ऐसे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि जो नंबी नारायण जी हैं ना, इनको फालतू के केस में फंसाया गया, इनके ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगाया गया। जैसे कि ये बात थी 1991 में टेक्नोलॉजी लेने की बातचीत चल रही थी, लेकिन ये सब मामला रुक गया, आपको पता होगा। फिर 1994 में यहाँ पे अगर हम लोग बात करें उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ चौरानवे में, सॉरी 1994 में एक महिला है जिसका नाम है मरियम राशिदा। मरियम राशिदा जो कि एक मालदीवियन वेमेन है। मालदीवियन वेमेन को अरेस्ट किया जाता है थिरुवनंतपुरम में, और इस वेमेन के पास में पता है क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी को लेकर कुछ नक्शे मिलते हैं, कुछ मैप्स मिलते हैं। और ये महिला क्या बोलती है, इस महिला को यहाँ पे जब अरेस्ट किया जाता है 1994 में, तो ये महिला क्या बोलती है कि ये जो टेक्नोलॉजी को, ये जो नक्शे आए हैं इनके पास में, ये जो टेक्नोलॉजी का चार्ट आया है, जो ड्राइंग्स आई हैं, ये सारी की सारी यहाँ पर इसरो की साइड से, नंबी नारायण जी की साइड से मेरे हाथ में आई हैं और इसको मैं पाकिस्तान लेके जा रही हूँ, पाकिस्तान को बेचने जा रही हूँ। अब भाई यहाँ पर पुलिस को जैसी बात पता चली, पुलिस तो पहुँच गई नंबी नारायण जी के घर पर और ले गई इनको अरेस्ट कर कर। 1994 में ये बात थी, नवंबर 1994 में इनको अरेस्ट कर लिया गया। इनके साथ कुछ और लोगों को भी अरेस्ट कर लिया गया था, है ना। तो अरेस्ट करने के बाद में इनको कुछ महीने तक बहुत पीटा गया जेल के अंदर कि जासूसी कर रहे हैं, यहाँ की टेक्नोलॉजी पाकिस्तान में बेच रहे हैं। जबकि नंबी नारायण जी बोलते रहे यार मैं निर्दोष हूँ, मैं निर्दोष हूँ, फालतू में जाल में फंसाया जा रहा है। लेकिन पुलिस वाले ने यहाँ पर एक नहीं सुनी और यहाँ पर इस प्रकार से एक काम कर दिया। जनवरी 1995 में हालांकि होता यह है कि नंबी नारायण जी को रिलीज़ किया जाता है बेल पर, बेल पर इनको छोड़ा जाता है। और अप्रैल 1996 में जो सीबीआई है, सीबीआई यहाँ पर इस केस को देखता है और सीबीआई ने एक रिपोर्ट सबमिट करते हुए बोला 1996 के मई के महीने में कि भैया कि नंबी नारायण जी निर्दोष हैं। नंबी नारायण जी मेंशन करते हैं कि सर ये जो टेक्नोलॉजी को लेकर चार्ट दिया गया ये क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी का चार्ट है, ये टेक्नोलॉजी जो अभी भारत में है ही नहीं, तो ये मैं कैसे टेक्नोलॉजी किसी दूसरे देश को बेच सकता हूँ, कैसे जासूसी कर सकता हूँ जो भारत के अंदर एग्जिस्ट ही नहीं करती।
ये बताओ पहले। कुछ यहाँ पर ऐसी प्रूफ्स और मिले, सीबीआई ने केस देखा, सीबीआई ने यहाँ पर बोला कि देखो इनके ऊपर जितने भी इल्ज़ाम हैं वो सब के सब झूठे इल्ज़ाम हैं और नंबी नारायण जी यहाँ पर एक निर्दोष साबित होते हैं। ये मैंने बहुत आसान शब्दों में बता दिया, मतलब बहुत आसान शब्दों में इसलिए बता दिया कि देखो बस इतना था, ऐसा नहीं है। जब इनके ऊपर ये देशद्रोही का टैग लगाना, वो भी झूठा टैग, तो इनको बहुत कुछ झेलना पड़ा, बहुत प्रॉब्लम झेलनी पड़ी, इनके फैमिली मेम्बर्स को बहुत प्रॉब्लम झेलनी पड़ी, देश के अंदर बहुत प्रॉब्लम्स हो रही थी, है ना। तो आप ऐसा कह सकते हो हर जगह इनको बेइज्जत किया जा रहा था, जबकि ऐसा कुछ था नहीं। जो यानी कि एक रियल हीरो जो थे उनको यहाँ पर विलन बना दिया गया। तो इस प्रकार से यहाँ पे प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल रही होंगी। फिर यहाँ पे क्या हुआ, इनको निर्दोष साबित किया, इन्होंने यहाँ पर एक कंपनसेशन की मांग करी ताकि इनको पहचान मिले और यहाँ पर सब लोगों को पता चले। इन्होंने एक केस फाइल किया अपनी साइड से और इन्होंने बोला कि आप इन्वेस्टिगेशन करो और इन पुलिस वाले के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन करो, इनको जेल में डालो, क्योंकि इन्होंने बिना किसी इन्वेस्टिगेशन के, बिना किसी रिसर्च के मुझे अरेस्ट कर लिया। एक बार कोई इन्वेस्टिगेशन, एक बार कोई तहकीकात तो कर लेते, है ना। तो इन पुलिस वालों को यहाँ पर केरला के पुलिस वाले हैं, इनको अरेस्ट कर लिया गया। अब इनको अरेस्ट करने के बाद में इनके ऊपर केस चल रहा है, लेकिन हुआ क्या, केरला केरला हाईकोर्ट जो है उनको बचा रहे, बचाया फिर रहा है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी यहाँ पे नंबी नारायण जी को ही सपोर्ट किया है। और अभी भी मामला जो है हमारा हिंदू के अंदर जो आया है ना, वो यही है कि सुप्रीम कोर्ट ने अभी आने वाले समय पर एक और ऑर्डर देना है, क्योंकि केरला हाईकोर्ट यहाँ पर इन पुलिस वालों को बचाने की कोशिश कर रहा है। नंबी नारायण जी कह रहे हैं कि नहीं, इंसाफ मुझे तभी मिलेगा जब इन पुलिस वालों को सज़ा मिलेगी, क्योंकि इन्होंने यहाँ पर सब नाम ख़राब किया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इन्होंने कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं करा। तो वो पूरा प्रॉपर मामला चल रहा है। तो मैंने आपको बताया कि जो टेक्नोलॉजी हम लोग को मिलनी थी 1991 में, वो टेक्नोलॉजी हमें कब मिली? 2014 में। तो आप कहोगे कि हमारे पास में वो इंजन नहीं आए? बिल्कुल नहीं आए। तो हमने यहाँ पर उस टेक्नोलॉजी को कैसे बनाया? खुद बनाया। इंडिया ने खुद अपना प्रोग्राम चलाया। 2000 में हमने पहला बना के लॉन्च भी किया था, लेकिन वो फेल हो गया। फिर हमने सक्सेसफुल टेस्ट किया, है ना, और 2014 में जाकर हमारी जो सक्सेसफुल फ्लाइट होती है पहली। तो आज के समय पर आपको ये छः देश देखने को मिल जाएंगे जिनके पास में एक क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी है, US, Japan, France, China, Russia, India. I hope आपको क्लियर हो चुका है। तो थंबनेल वाला आर्टिकल मैंने वीडियो के लास्ट में डिस्कस कर दिया है, ठीक है ना। तो यार आज वीडियो बहुत लेट हो गया है, <laughs> लेकिन क्या करें। अब फटाफट हम लोग अपने प्रीलिम्स के सवाल को देख लेते हैं। तो प्रीलिम्स जो आपसे जो आपसे प्रश्न पूछा गया था माइक्रोबीड्स, माइक्रोबीड्स को लेकर क्या है प्रॉब्लम वाली बात, अगर हम इसको एनवायरनमेंट में रिलीज़ करते हैं तो इसका ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही है। माइक्रोबीड्स कहीं ना कहीं हमारे हम जो मैरीन एनवायरनमेंट है उसके लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल हैं। मैरीन इकोसिस्टम के लिए समुद्र के अंदर बहुत ज़्यादा खतरनाक तरीके से एक्ट कर सकते हैं, जानवरों के अंदर जा सकते हैं, है ना, फूड चेन के अंदर एंटर कर सकते हैं, जानवरों को मार सकते हैं, वाटर पोल्यूशन क्रिएट कर सकते हैं। तो ये माइक्रोबीड्स यहाँ पर इस प्रकार से एनवायरनमेंट के लिए खतरनाक साबित होते हैं। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।